तो आई थिंक अभी हम लाइव है, एक बार फटाफट से बता दीजिए चैट बॉक्स में ये साउंड वगैरह सब कुछ परफेक्ट है क्या, ताकि हम क्लास आज की स्टार्ट करते हैं फिर फटाफट जल्दी से बता दो। हर हर महादेव प्रवीण जी, गुड मॉर्निंग सृष्टि जी, गुड मॉर्निंग विक्की जी, भूमिका जी। सबसे पहले मुझे ये बता दीजिए, काम करते हैं आप लोग को क्लासेस का सॉर्ट आउट हुआ प्रॉब्लम, क्लास का एक्सेस का प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हुआ आप लोगों का सभी का, ये मुझे फटाफट से बता दीजिए। अरशद जी आप टेंशन ना ले, आपको उसकी टेंशन ना लो आप, है ना। आपकी वैलिडिटी एक्सपायर होने पर भी कैपिटल बजटिंग और रिलेटेड अमेंडमेंट्स प्रोवाइड किया जाएगा, हम एक सेपरेट कोर्स बना के उसका एक्सेस देंगे, उसकी आप टेंशन ना लो, ठीक है, उस चीज़ की बिल्कुल भी टेंशन ना लो। Good morning everyone. एंड आप मुझे बताइए आप लोगों को एक्सेस वगैरह मिला सब कुछ, एक्सेस वगैरह सब कुछ मिला आप लोगों को? नहीं हुआ? कल का पीडीएफ नहीं मिला सर। अच्छा कल का पीडीएफ नहीं मिला, ओके। एक काम करता हूँ, जो अभी हमने व्हाट्सएप ग्रुप में लाइव बैच क्रिएट किया उसमें दे दूँ, जो हमने लाइव बैच क्रिएट किया था उसमें दे देता हूँ मैं, बेहतर रहेगा। एक काम करते हैं, ठीक है, एफएम का लाइव बैच जो दिया उसमें हम कर देते हैं, उसमें दे दूंगा मैं आप लोग को, ठीक है। यस बुक्स मिल जाएगा दर्शन जी, बहुत जल्द मिल जाएगा, थोड़ा सा वेट कर लीजिए आप, क्योंकि कुछ कुछ करेक्शंस कर रहे हैं, कुछ कुछ ठीक करके आपको देंगे। मतलब एक्सेस मिल जाना चाहिए था, अभी तक तो नहीं मिला सृष्टि जी, उसके बाद वेट करना और वो थर्टी वन भी आपको रिफंड हो जाएगा, वो जो प्रोसेस के चलते वो लिया गया वो रिफंड भी कर देंगे, ठीक है। चलो क्लास स्टार्ट कर सकते हैं हम? नहीं आज नहीं, अभी यूट्यूब में कर रहे हैं ना, अभी तो यूट्यूब में हम कर ही रहे, आगे फर्दर हम बात करेंगे। चलिए तो आज हम क्या करते हैं, आज की क्लास अभी हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है। आज एक्सेस नहीं भी मिला तो मिलेगा ही, कोई टेंशन वाली बात नहीं है सृष्टि जी, एक्सेस मिलेगा ही। और वहाँ पर अगर आप लोगों ने वो एक काम करना सृष्टि जी, आपने जैसे किया ना वो ग्रुप पे आप एक बार गाइड कर देना बच्चों को, मेल सबको गया है, आप सभी को अपना मेल चेक कीजिएगा, जो जो क्लास वाले बच्चे सभी को अपना मेल चेक कीजिएगा। मेल के थ्रू आपको एक व्हाट्सएप ग्रुप का भी लिंक दिया गया, उस व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। और सृष्टि जी आपने जो प्रोसेस किया है वो प्रोसेस एक बार व्हाट्सएप ग्रुप में बच्चों को गाइड भी कर दीजिएगा, ताकि बाकी को प्रॉब्लम ना हो। और मैंने शायद कल व्हाट्सएप ग्रुप पे मैंने एक ऑडियो भी दिया था जहाँ पर मैंने समझाया था कि अभी हम टेम्परेरली तीन चार दिनों के लिए वो ग्रुप जो है उस सॉरी वो जो ऐप है उसमें हम क्लासेस आप लोग को करेंगे लाइव, और उसके बाद हमारा एक नया सॉफ्टवेयर है उसमें हमारा सब कुछ प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगा, फिर उसमें हम सभी को लाइव करवाएंगे। लिखिता जी आपको सृष्टि जी गाइड कर देगी, इनवैलिड नहीं होना चाहिए जो ऐप का कोड वो इनवैलिड नहीं होना चाहिए, आपको गाइड कर देगी। तरुण जी का भी कहना है ठीक है, तो ये चीज़ को सुधार करना पड़ेगा हमें। सबसे पहले आप लोग एक काम करो, सबसे पहले वो व्हाट्सअप ग्रुप को ज्वाइन करो, आप लोग सभी सभी के सभी व्हाट्सअप ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा। सबको मेल तो मिल गया है ना, आई थिंक सभी को मेल मिल गया, सबको ही व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, उसी में ही हम फट आगे जाके फर्दर आप लोग को अपडेट करते रहेंगे। तो व्हाट्सएप ग्रुप को सबको ज्वाइन कीजिएगा, कोई भी छोड़ना मत, ठीक है। आपको व्हाट्सएप ग्रुप वगैरह का लिंक मिल गया है मेल के थ्रू। चलिए तो अभी हम स्टार्ट करते हैं आज की क्लास, ठीक है। अगर नहीं आया चिराग जी तो मेल आ जाएगा, आप लोगों ने क्लास लिया हुआ है, जिसका भी मेल नहीं आया तो भी मेल आ जाएगा, ठीक है। आप अगर फिर भी नहीं आया तो एक काम करना, nine eight six four zero four seven zero nine five पे एक बार Telegram करके छोड़ देना, मैं देख लूँगा और मैं फिर प्रोसेस करवा दूंगा। और या टीम का नंबर है, टीम को कनेक्ट करके बोलो कि हमें मेल नहीं आया, वो आपको मेल प्रोवाइड करेंगे वापस। दिव्या जी मेल में आपको लिंक मिला होगा व्हाट्सएप ग्रुप का, ठीक है। जो भी प्रॉब्लम है सिंपी जी आप टीम को कॉल करके बोलेगा कि ये दिक्कत है, वो सॉर्ट आउट करेंगे, और या फिर थोड़ा वेट कर लीजिएगा क्योंकि कॉल्स बहुत ज़्यादा आते हैं तो थोड़ा सा वेट कर लीजिएगा। चलिए तो आज की क्लास अब हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है। चलो आज की क्लास हम स्टार्ट करते हैं। आपको याद होगा मैंने पिछली क्लास में आप लोग को समझाया था, क्या समझाया था मैंने, प्रोबेबिलिटी के थ्रू हम लोग क्या करते थे, एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकालते थे, और एक्सपेक्टेड कैश फ्लो के साथ हमने क्या निकाला था, स्टैंडर्ड डेविएशन यानी वेरिएंस निकाला था, और फिर स्टैंडर्ड डेविएशन भी निकाला था। इसके अलावा एक और चीज़ है that is coefficient of variation, जो मुझे पढ़ाना बाकी है। तो कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन और कुछ नहीं है, ये आपको मदद करता है अगर दो एक से ज़्यादा प्रोजेक्ट हो तो आपको मदद करता है ये डिसाइड करने में कि कौन सा प्रोजेक्ट हमें एक्सेप्ट करना चाहिए। तो इस कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन के लिए मुझे आपको क्वेश्चन कराना पड़ेगा, उसके थ्रू अपने आप क्लियर हो जाए, क्योंकि ये कोई ऐसा कंसेप्ट नहीं कि मुझे इसके बारे में डिस्कशन करना, एग्जाम्पल बताना है, फिर क्वेश्चन कराना, ऐसा नहीं है। बस ये आपको एक मदद करता है डिसीजन लेने में, जब मल्टीपल प्रोजेक्ट्स का आपके पास प्रपोजल है तो आपको कौन सा एक्सेप्ट करना चाहिए, उसमें ये मदद करता है। यानी ये combination of NPV and risk है। जैसे अगर मैं आपको बोलूं एनपीवी ज्यादा होना चाहिए कि कम होना चाहिए, आप बताइए। जितना ज्यादा एनपीवी हो उतना अच्छा है ना। और साथ साथ अगर मैं रिस्क की बात करूं, variance that is standard deviation की बात करूं, तो स्टैंडर्ड डेविएशन में आप क्या बोलोगे, जितना कम स्टैंडर्ड डेविएशन हो उतना अच्छा। तो कहने का मतलब ये कि स्टैंडर्ड डेविएशन कम होना चाहिए और आपका एनपीवी ज्यादा होना चाहिए, वो प्रोजेक्ट अच्छा होगा, है ना। और इन दोनों का कॉम्बिनेशन से बनता है कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन, जिसको हम क्वेश्चन में अप्लाई करेंगे, अपने आप आपको क्लियर होगा। चलिए तो अब मैं आपको लेके चलता हूं क्वेश्चन पे।
हम क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन के थ्रू क्लैरिटी आएगी एकदम अच्छे से। मैं देख लेता हूँ कौन सा क्वेश्चन कराऊंगा मैं आप लोगों को। बहुत ईजी है कैपिटल बजटिंग, बहुत ईजी चैप्टर है। एएफएम में तो कुछ भी टफ नहीं है, अगर अच्छे से प्रैक्टिस करो ना कुछ भी टफ नहीं है, सच बता रहा हूँ आपको मैं। एएफएम ऐसा पेपर है जो एग्जाम में भी आप जाओगे तो आपको टफ नहीं लगेगा, अगर आपने अच्छे से तैयारी की हुई है ना, बिल्कुल भी टफ नहीं लगेगा आपको, सीरियसली। मैं आपको कोई इलस्ट्रेशन एक करवाता हूँ, देख लेता हूँ कौन सा। चलो इलस्ट्रेशन सिक्स करवाता हूँ मैं आप लोगों को। देखिए इससे आपका कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन पूरा क्लियर हो जाएगा। हम बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, आओ स्टार्ट करते हैं। Illustration six, calculate coefficient of variation of project A and project B on the following information. देखिए प्रोजेक्ट ए का डेटा दिया हुआ है, प्रोजेक्ट बी का डेटा दिया हुआ है। बताया कि प्रोजेक्ट ए में आपके क्या क्या कैश फ्लोस हो सकते हैं, ये बताया। प्रोजेक्ट बी में क्या क्या कैश फ्लोस हो सकते हैं, ये बताया। इसके अलावा इस क्वेश्चन में मुझे लगता है कुछ इन्फॉर्मेशन मिसिंग तो नहीं है। यस, उससे हो जाएगा हमारा। एक ही साल का डेटा दिया हुआ है हमें। चलो आप देखिए यहाँ पर, अगर मैं बात करूँ प्रोजेक्ट ए की, मैं अपने हिसाब से पूरा ही बनाते हैं यहाँ पर। एग्जाम में भी ऐसे ही प्रेजेंट करना। आपके कैश फ्लो क्या है ए बी सी डी ई का, मैं नाम नहीं लिखता हूँ। Ten thousand, twelve thousand cash flow, इसको एक्स पकड़ लेते हैं, ठीक है, ये एक्स है। Ten thousand, twelve thousand, fourteen thousand, sixteen thousand, eighteen thousand. अब क्या इसमें प्रोबेबिलिटी दी हुई है? यस, तो प्रोबेबिलिटी से हम एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकाल लेंगे। Point one zero, point two zero, point four zero, point two zero, point one zero. इसको लगा के हम क्या निकालेंगे? एक्सपेक्टेड कैश फ्लो। चलो मैं यहाँ पर ही निकाल देता हूँ। कितना आएगा? टेन थाउजेंड का पॉइंट वन जीरो थाउजेंड आएगा, ट्वेल्व थाउजेंड का पॉइंट टू जीरो कितना आएगा? ट्वेंटी फोर हंड्रेड आएगा, फोर्टीन थाउजेंड का फोर्टी परसेंट कितना आएगा? फोर फिफ्टी सिक्स हंड्रेड आएगा, सिक्सटीन थाउजेंड का ट्वेंटी परसेंट कितना आएगा? थर्टी टू हंड्रेड आएगा, एटीन थाउजेंड का टेन परसेंट आएगा, एटीन हंड्रेड आएगा। ये हो गया हमारा। तो अब देखिए thirty four hundred, four thousand, nine thousand, twelve thousand, thirteen, fourteen thousand आ रहा है मेरे ख्याल से। ये आपका क्या हो गया? एक्सपेक्टेड कैश फ्लो, इसे हम एक्स बार भी बोल सकते हैं, ये एक्सपेक्टेड कैश फ्लो हो गया। तो आप देखिए एक्सपेक्टेड कैश फ्लो हमारा फोर्टीन थाउजेंड है। एक बार मुझे क्लियर कर दो क्या ये फोर्टीन थाउजेंड है, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ। फोर्टीन थाउजेंड हमारा एक्सपेक्टेड कैश फ्लो है। अब हम क्या कर सकते हैं, रिस्क भी साथ साथ निकाल सकते हैं। एक्सपेक्टेड कैश फ्लो तो निकाल ही दिया, अब रिस्क कैसे निकालेंगे? एक्स माइनस एक्स बार से।
सही है प्रवीण जी, चलो फोर्टीन थाउजेंड परफेक्ट है। अब रिस्क कैसे निकालेंगे, हम बोलेंगे देखो हमने तो फोर्टीन थाउजेंड पकड़ा है, ठीक है, लेकिन अगर टेन थाउजेंड हो गया तो इसको मत देखना, नहीं तो इसका प्रोबेबिलिटी लगा के निकाला। अगर टेन थाउजेंड हुआ तो रिस्क कितने का है, फोर थाउजेंड का रिस्क है। कम जो रहेगा तो माइनस में आएगा, फोर थाउजेंड का रिस्क है। आप ऐसे भी कर सकते हो, एक्स माइनस एक्स बार लिखा हुआ है, पर ऐसे डायरेक्टली पता चल जाएगा। फोर्टीन थाउजेंड लिया, ट्वेल्व थाउजेंड हुआ तो कितने का रिस्क है, टू थाउजेंड का रिस्क है। फोर्टीन थाउजेंड में कितना, जीरो। सिक्सटीन थाउजेंड हुआ तो कितना, टू थाउजेंड का फेवरेबल रिस्क है, और इधर आपका फोर थाउजेंड का फेवरेबल रिस्क है। ये ये हमने निकाली यहाँ पर, कुछ नहीं, एक्स माइनस एक्स बार मैंने पिछली क्लास में समझाया था आप लोग को अच्छे से, तो यहाँ पर वापस से बताने की आई थिंक जरूरत नहीं है। तो ये निकाला हमने। अब हम क्या करते हैं, स्क्वायर कर देते हैं, गैप्स का स्क्वायर कर देते हैं ताकि नेगेटिव पॉजिटिव कट हो जाए। X minus x bar square कर देंगे यहाँ पर, तो कितना आएगा, फोर फोर जा सिक्सटीन आएगा और छः जीरो आ जाएगा मेरे ख्याल से, है ना, छः जीरो ही होना चाहिए। Four thousand into four thousand, yes sixteen छः जीरो। चलो फिर टू टू जा फोर और छः जीरो आ जाएगा, ये तो जीरो ही रहेगा। यहाँ पर भी फोर और छः जीरो, यहाँ पर सिक्सटीन और छः जीरो, ये आ गया हमारा। अब इन चारों को क्या करेंगे, इन चारों से हम क्या करेंगे अभी हम, अब हम वेरिएंस निकालेंगे, सिग्मा स्क्वायर एक्स। वेरिएंस कैसे निकालेंगे, प्रोबेबिलिटी दिया हुआ है ना अलग अलग सिचुएशन का, इन सब में प्रोबेबिलिटी लगाओगे आपका एवरेज वेरिएंस आ जाएगा, क्योंकि ये तो इंडिविजुअल वेरिएंस है। इंडिविजुअल वेरिएंस में प्रोबेबिलिटी लगाएंगे तो क्या आएगा, एवरेज वेरिएंस आएगा। तो आप देखिए प्रोबेबिलिटी कितना है, इसका टेन परसेंट है, तो ये हमारा सिक्सटीन छः जीरो है, टेन परसेंट लगाएंगे तो सिक्सटीन पाँच जीरो रहेगा, ठीक है। फोर छः जीरो है, ट्वेंटी परसेंट लगाएंगे यानी फोर्टी लाख है, फोर्टी लाख में ट्वेंटी परसेंट लगाओगे तो कितना आएगा, एट लाख आएगा। फिर आपका ये तो जीरो ही रहेगा, ठीक है। और फिर नेक्स्ट वाला कितना रहेगा, फोर्टी लाख है, है ना, ट्वेंटी परसेंट लेना है इसका, ट्वेंटी परसेंट लेंगे तो कितना आएगा आपका, एट लाख आएगा। नेक्स्ट सिक्सटीन लाख है, सॉरी वन सिक्सटी लाख है, वन सिक्सटी लाख का टेन परसेंट सिक्सटीन लाख लेना है। अब देखो कितना आ रहा है, sixteen sixteen thirty two forty forty eight आ रहा है, फोर्टी एट लाख आएगा ये। तो मतलब आपका एवरेज वेरिएंस जो है वो कितना है, फोर्टी एट लाख है। तो आपका एस डी कितना होगा, एस डी यानी सिग्मा एक्स इसका रूट, तो एस डी कितना हो जाएगा आप देखो, फोर्टी एट लाख का रूट कर दीजिए अब आप, ये आएगा two one nine zero point nine, two one nine zero point nine. अब मेरी बात ध्यान से सुनो आप, इसका मतलब क्या, अभी प्रोजेक्ट ए में हमने क्या सीखा कि प्रोजेक्ट ए का जो रिटर्न है वो फोर्टीन थाउजेंड का रिटर्न है। फोर्टीन थाउजेंड का ये cash flow return, average cash flow कमाने के लिए हम इतना रिस्क उठा रहे हैं।
है ना। इतना रिस्क उठा रहे हैं हम यहाँ पर, बोलो हाँ या ना। फोर्टीन थाउजेंड कमाने के लिए हम इतना रिस्क उठा रहे हैं, तो वन रुपी कमाने के लिए हम कितना रिस्क उठा रहे हैं बता सकते हो आप मुझे? अगर मैं फोर्टीन थाउजेंड का एवरेज कैश फ्लो कमाने पर मैं इतना रिस्क उठा रहा हूँ, मेरा एस डी है two one nine zero point nine zero, तो मेरा सवाल है कि वन रुपी के लिए, वन रुपी कमाने के लिए आप कितना रिस्क उठा रहे हो? आप ये कैश फ्लोज अर्न करने के लिए तो रिस्क उठा रहे हो, और रिस्क क्यों है? क्योंकि आपका कैश फ्लोज अलग अलग हो सकता है। तो ये फोर्टीन थाउजेंड का कैश फ्लो में हमारा इतने का रिस्क है, two one nine zero point nine zero का रिस्क है हमारे यहाँ पर। तो आप मुझे बताइए, यहाँ पर मैं नीचे लिखता हूँ, for rupee one cash flow risk, for rupee fourteen thousand cash flow risk taken, कितना रिस्क लिया आपने? Two one nine zero point nine zero का आपने रिस्क लिया। देयरफॉर फॉर रुपी वन का रुपी का कैश फ्लो जनरेट करने के लिए आप कितना रिस्क ले रहे हो? Two one nine zero point nine zero divided by fourteen thousand, और ये कितना आएगा? Two one nine zero point nine zero divided by fourteen thousand, ये आ रहा पॉइंट वन फाइव सिक्स फाइव। इसी को पता है क्या कहते हैं? इसी को ही हम कहते हैं कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन। यानी कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन ये कहता है कि आप वन रुपी का कैश फ्लो जनरेट करने के लिए कितना रिस्क उठा रहे हो, है ना। वन रुपी का कैश फ्लो जनरेट करने के लिए कितना रिस्क उठा रहे हो, उसी को हम कहते हैं कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन। तो यानी कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन तो मैंने ऐसे निकाला सिंपल वे में, अब इसका फॉर्मूला बन जाता है तो फॉर्मूला भी लिखवा देता हूं। तो कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन का फॉर्मूला क्या है? इसका फॉर्मूला ऊपर हम लेते हैं स्टैंडर्ड डेविएशन और नीचे हम लेते हैं क्या, एक्सपेक्टेड कैश फ्लो और या फिर NPV divided by divided by expected cash flow या एनपीवी, है ना। तो यहाँ पर हम कैश फ्लो की बात करें क्योंकि आउटफ्लो वगैरह का कुछ है नहीं, यहाँ पर आउटफ्लो का जिक्र ही नहीं, इनिशियल आउटफ्लो कितना होगा। तो हम ये बता दे रहे कि इतना कैश फ्लो जनरेट करने के लिए हम इतना रिस्क उठा रहे हैं, तो वन रुपी का कैश फ्लो जनरेट करने के लिए हम point one five six five का रिस्क उठा रहे हैं। और इससे भी आप करोगे वही आएगा क्या, स्टैंडर्ड डेविएशन क्या two one nine zero point nine zero और एक्सपेक्टेड कैश फ्लो क्या फोर्टीन थाउजेंड है, यानी वही आएगा पॉइंट वन फाइव सिक्स फाइव। तो कुछ नहीं, फॉर्मूलाज याद क्यों करें हम जब हमें लॉजिकली क्लियर हो रहा है तो, ठीक है। फॉर्मूलाज भी आपने रख लिया, ठीक है, ये फॉर्मूलाज भी हमने रख लिया, चलो, लेकिन हमने अब समझ लिया ना इसको, तो अब हमें फॉर्मूलाज रटने की जरूरत नहीं। हम कभी भी बोलेंगे कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन कुछ नहीं है, हम ये पता करते हैं कि वन रुपी का एनपीवी कमाने के लिए या फिर वन रुपी का कैश फ्लो जनरेट करने के लिए हम कितना एसडी कितना रिस्क उठा रहे हैं, that is what coefficient of variation. चलिए, तो प्रोजेक्ट ए का हमने ये काम कर लिया, अब हम प्रोजेक्ट बी की बात करते हैं। प्रोजेक्ट बी भी तो है, प्रोजेक्ट बी का हम वाई ले लेते हैं, ठीक है। क्या है कैश फ्लो ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड, Twenty two thousand, eighteen thousand, fourteen thousand और टेन थाउजेंड है। ये आ गया हमारा, ये आ गया। फिर हम क्या करते हैं, इसमें प्रोबेबिलिटी लगाएंगे। प्रोबेबिलिटी क्या किया, point one zero point five, point one zero point one five, point five zero, point one five, point one zero. तो आपका इससे क्या आएगा, हमारा एक्सपेक्टेड कैश फ्लो आ जाएगा हमारा ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड। आप खुद भी करो ये तो twenty two hundred, thirty three hundred आएगा। मुझे टोटल भी बताना आप लोग। फिर एटीन थाउजेंड का फिफ्टी परसेंट नाइन थाउजेंड आएगा, फोर्टीन थाउजेंड का fifteen percent fourteen hundred, twenty one hundred आएगा, टेन थाउजेंड का टेन परसेंट थाउजेंड आएगा। ये आप, ये आपका वाई बार कितना आ गया आपका thirty three, forty three, fifty three, fifty nine, sixty, छः हज़ार, आठ हज़ार, नौ हज़ार, ये अठारह हज़ार आ रहा है मेरे ख्याल से, एटीन थाउजेंड आ रहा है कि आप चेक करके एक बार मुझे बताइए क्या एटीन थाउजेंड आ रहा है, ये मुझे एक बार चेक करके फटाफट से बताइए एटीन थाउजेंड आ रहा है क्या। तो ये एटीन थाउजेंड हमारा आया। अब हम क्या करेंगे, रिस्क निकालेंगे, x minus x bar risk निकालेंगे। एटीन थाउजेंड आ रहा है, परफेक्ट। तो ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड हो गया तो, तो एट थाउजेंड का फेवरेबल है, प्लस में रहेगा ये। ट्वेंटी टू थाउजेंड हो गया तो फोर थाउजेंड का फेवरेबल है, प्लस में रहेगा। यहाँ पर जीरो आ रहा है, फिर आपका इधर फोर थाउजेंड माइनस पे होगा आपका ये, ये आपका एट थाउजेंड माइनस पे होगा। फिर हम क्या करेंगे, x minus x bar whole square निकाल लेंगे, क्योंकि रिस्क को, गैप्स को एलिमिनेट करना है, नेगेटिव पॉजिटिव को एलिमिनेट करना है। एट एट जा सिक्सटी फोर और छः तीन का छः जीरो हो जाएगा, फोर फोर जा सिक्सटीन, तीन का छः जीरो हो जाएगा, ये तो जीरो रहेगा। फोर फोर जा सिक्सटीन, तीन का छः जीरो हो जाएगा, और एट एट जा सिक्सटी फोर, तीन का छः जीरो हो जाएगा। ये हमने निकाल लिया। अब इसी में हम क्या करेंगे, इसी में हम वेट्स लगा देंगे, प्रोबेबिलिटी लगा देंगे, हमारा सिग्मा स्क्वायर वाई आ जाएगा, यानी वेरिएंस आ जाएगा। तो अब देखो यहाँ पर मैं रफ में कर लेता हूँ, सिक्सटी फोर छः जीरो है, इसका टेन परसेंट यानी six lakh six forty lakh है ना, सिक्सटी फोर छः जीरो है ना, बोलो है ना, सिक्सटी फोर छः जीरो था, एट एट जा सिक्सटी फोर, यस, सिक्स फोर्टी लाख का टेन परसेंट कितना आएगा, सिक्सटी फोर लाख आएगा, ये सिक्सटी फोर लाख है। और वन सिक्सटी लाख का फिफ्टीन परसेंट सिक्सटीन लाख और इधर ट्वेंटी फोर लाख आएगा। फिर नीचे वाले का भी आपका फिफ्टीन परसेंट है, सिक्सटीन का ट्वेंटी फोर लाख ही आएगा, और सिक्सटी फोर का टेन परसेंट सिक्सटी फोर लाख आएगा। प्रोबेबिलिटी लगा दिया मैंने, तो कितना आएगा, sixty four lakh, sixty sixty one twenty eight lakh और वन ट्वेंटी एट और forty eight, fifty eight, sixty eight, seven seventy six lakh आएगा मेरे ख्याल से। वन करोड़ सेवेंटी सिक्स लाख आ रहा है, वन सेवेंटी सिक्स लाख रूट कर देंगे इसका four one nine five point two four, four one nine five point two four आ रही है। बताओ मुझे एक बार, मैं सही करा है ना मैंने?
तो देखिए मैंने वेरिएंस निकाल लिया, एसडी भी निकाल लिया और ये एक्सपेक्टेड कैश फ्लो भी हमने निकाल लिया। डन, बोलो सही है? Four one point nine, four one nine five point two four perfect है, आप लोगों ने कह दिया सही है। तो अब यहाँ पर भी अगर हम करें सेम इसी स्टाइल में, देखो यहाँ पर, यहाँ पर भी मैं ऐसे बोल सकता हूँ फोर रुपीज़ एटीन थाउजेंड का कैश फ्लो जनरेट करने के लिए, एटीन थाउजेंड रुपीज़ का कैश फ्लो जनरेट करने के लिए आप रिस्क कितना उठा रहे हो, रिस्क भी तो उठा रहे हो four one nine five point two four का। तो वन रुपी जनरेट करने के लिए कैश फ्लो आप रिस्क कितना ले रहे हो, four one nine five point two four divided by eighteen thousand का रिस्क ले रहे हो आप यहाँ। एटीन थाउजेंड का कैश फ्लो उठाने के लिए, मतलब वन रुपीज़ का कैश फ्लो के लिए कितना रिस्क उठाया, four one nine five point two four divided by eighteen thousand, यार अब पॉइंट टू थ्री थ्री वन आएगा, point two three two three three zero six है, point two double three one आया ये हमारा, ये हमने ले लिया। तो ये हमारा कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन। अब देखो, अब यहाँ पर भी मैं अगर ये लिख दूँ, ये अगर मैं ले लूँ यहाँ पर, तो अब यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, यहाँ पर हम लिखेंगे four one nine five point two four divided by eighteen thousand, same वही लिखेंगे, ये आएगा point two three three one. अब मुझे बताइए कौन सा अच्छा है project, on the basis of coefficient of variation आप बताइए कौन सा प्रोजेक्ट आपको अच्छा लगा, बता सकते हो? पार्टिसिपेट करो, मुझे बताओ कौन सा प्रोजेक्ट आपको अच्छा लगा on the basis of coefficient of variation. अगर हम कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन को ध्यान में रखें तो आपको कौन सा प्रोजेक्ट ज़्यादा पसंद आया, ज़्यादा अच्छा लगा, ये मुझे जल्दी से फटाफट से बता दीजिए। जल्दी से बताओ कौन सा अच्छा है। देखो यहाँ पर हम क्या बोल रहे हैं, हम ये बोल रहे हैं कि इधर देखो, अगर हम इधर की बात करें, इधर हम वन रुपी का कैश फ्लो जनरेट करने के लिए इतना रिस्क उठा रहे हैं, और इधर भी हम वन रुपी का कैश फ्लो जनरेट करने के लिए इतना रिस्क उठा रहे हैं। ज़्यादा रिस्क कहाँ है हमारा, ये मोर रिस्की है, क्योंकि देखो आपको ये चेक करना न्यूमरेटर में क्या है। एग्जाम के लिए ध्यान रखो, कोई भी चीज़ होगा, कोई भी फॉर्मूला होगा, एग्जाम के लिए ये ध्यान रखना जो न्यूमरेटर है ना वही मेन बेस रहता है, क्योंकि डिनोमिनेटर तो डिवाइड होके कट जाता है। न्यूमरेटर में रिस्क है, स्टैंडर्ड डेविएशन है न्यूमरेटर में, और रिस्क कम होना अच्छा होता है। तो प्रोजेक्ट ए का रिस्क कम है, प्रोजेक्ट ए अच्छा है, है ना। तो प्रोजेक्ट ए ये लेस रिस्कियर है, ये लेस रिस्कियर, ये मोर रिस्की है कंपेयर टू प्रोजेक्ट ए। तो हम क्या बोलेंगे, since A is less riskier as compared to project B, Therefore project A should be accepted. हमें क्या करना चाहिए, प्रोजेक्ट ए को एक्सेप्ट करना चाहिए, project A should be accepted. बताओ अभी बात क्लियर हुई या नहीं हुई? बताओ अभी बात क्लियर हुई कि नहीं हुई? परफेक्ट, एकदम अच्छे से बोलो, एकदम अच्छे से समझ में आया ये। तो अब हमने क्या सीख लिया, अब हमने हमारे बुक्स में क्या क्या ऐड कर लिया। हमने ये देखा स्टैटिस्टिकल टेक्निक जो था हमारा, उसमें हमने क्या क्या पढ़ा। प्रोबेबिलिटी मैंने आपको अच्छे से समझाया, प्रोबेबिलिटी कैसे क्या वर्क करता है, अलग अलग सिनारियो में क्या कैश फ्लोस हो सकता है। फिर हमने देखा वेरिएंस और स्टैंडर्ड डेविएशन, है ना, वेरिएंस और स्टैंडर्ड डेविएशन हमने सीखा। और फिर मैंने आपको फाइनली कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन भी सिखा दिया कि कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन का क्या रोल है, वो हमने देखा। कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन हम कैसे निकालते हैं, standard deviation divide by cash flow या फिर standard deviation divide by NPV, दोनों में से दोनों चलेगा, है ना, क्योंकि एनपीवी अल्टीमेटली निकलता है क्या है, नेट कैश फ्लो ही तो वो एनपीवी जो है आपका present value of net cash flow हुआ, जो आपका present value of cash inflow minus cash outflow से एनपीवी आता है। तो इससे हमने ये पता कर लेंगे कि कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन क्या है। अब कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन ऑब्वियसली जिसका कम होगा वो प्रोजेक्ट हम क्या करेंगे, एक्सेप्ट करेंगे, सिंपल सी बात है। तो यहाँ पर इसका कम है, ये प्रोजेक्ट हमने एक्सेप्ट कर लिया, बस बात खत्म। तो मैंने आपको जो मैंने आपको पढ़ाया था कल टेक्निक्स ऑफ रिस्क एनालिसिस, यहाँ पर मैंने आपको स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स में मैंने आपको प्रोबेबिलिटी, वेरिएंस और एसडी और कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन मैंने आपको क्लियर करवा दिया, ये क्लियर करवा दिया। अब मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा what conventional techniques. Conventional techniques देखिए अलग अलग प्रकार का टेक्निक्स है, क्योंकि हम वैल्यूएशन कर रहे हैं, वैल्यूएशन का बहुत प्रकार का टेक्निक हो सकता है, कोई डिफाइंड रूल नहीं कि आपको ऐसे ही वैल्यूएशन करना, ऐसा कुछ नहीं है। आप अलग अलग प्रकार से वैल्यूएशन कर सकते हो, वो डिपेंड करेगा अलग अलग एंटिटीज के ऊपर डिपेंड करेगा कि क्या सूट करता है। तो उस हिसाब से आपका अलग अलग टेक्निक्स होता है जिसके चलते हम रिस्क वगैरह को एनालाइज करते हैं। हम देखते हैं कि प्रोजेक्ट के अंदर चलो एनपीवी पॉजिटिव तो आ रहा है, पर इसके अंदर रिस्क है क्या, तो वो रिस्क को हम क्या करते हैं, एनालिसिस करते हैं, जिसमें मैं अब आपको सिखाऊंगा रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंट रेट और इसके अलावा सर्टेनिटी इक्विवेलेंट। दोनों आपका रिस्क को एनालाइज करता है, दोनों का मेथड अलग है, दोनों का तरीका अलग है, दोनों मैं आपको समझाऊंगा। तो रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंट रेट क्या होता है अब मैं आपके साथ ये डिस्कस करूंगा। चलिए, तो यहाँ पर मैं आपके साथ बात करूंगा अभी कॉन्वेंशनल टेक्निक्स के बारे में। इसके अंदर सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंट, पूरा लिख देता हूँ, रिस्क एडजस्टेड discount rate इस रडार। अब एक बात बताओ मुझे, इसका मतलब क्या मैं आपको समझाता हूँ। अगर मान लो मैं कोई गवर्नमेंट बॉन्ड्स वगैरह में पैसा लगाता हूँ, कोई रिस्क है वहां पर? नहीं है। तो गवर्नमेंट बॉन्ड्स वगैरह में मुझे क्या मिलेगा? रिस्क फ्री रेट मिलेगा। मान लीजिए for example seven percent is the risk free rate है, मैं किसी भी गवर्नमेंट बॉन्ड्स में पैसा लगाऊं या फिर कोई ऐसा प्रोजेक्ट जिस प्रोजेक्ट में मैंने कॉन्ट्रैक्ट ले लिया किसी पार्टी से और वो पार्टी मुझे कंफर्म है कि ये कोई पार्टिकुलर कैश फ्लो देगा। जैसे मान लीजिए मैंने आपसे पांच साल का कॉन्ट्रैक्ट ले लिया है कि पांच साल मैं आपको सर्विस दूंगा और हर साल आप मुझे कंफर्म है आप हर साल मुझे वन लाख रुपीस दोगे, कंफर्म है वन लाख रुपीस मुझे हर साल मिलेगा। क्या इसमें कोई रिस्क है? नहीं है। कंफर्म है आप मुझे वन लाख दोगे, कम भी नहीं दोगे, ज्यादा भी नहीं दोगे, चाहे रिसेशन आए चाहे बूम आए चाहे कुछ भी आए, आप मुझे वन लाख कंफर्म दोगे, तो यहाँ पर कोई रिस्क नहीं है। तो वहां पर जहां पर कोई रिस्क नहीं होता वहां पर हम लेते हैं रिस्क फ्री रेट, यानी जि-, जिसमें सिर्फ और सिर्फ आपका रिस्क फ्री रेट रहता है, एक्स्ट्रा से कोई प्रीमियम हम नहीं लेते। तो ये तो आप समझ लीजिए कि हम कभी भी अगर कोई भी प्रोजेक्ट होगा उसमें हमें रिस्क फ्री रेट तो चाहिए गई, रिस्क फ्री रेट चाहिएगा। और ये रिस्क फ्री रेट कहाँ से मिल जाता है? गवर्नमेंट सिक्योरिटीज वगैरह में देख लो क्या रेट दिया जाता है, वो रिस्क फ्री है क्योंकि गवर्नमेंट सिक्योरिटीज वगैरह में किसी भी प्रकार का रिस्क नहीं होता, तो रिस्क फ्री रेट होगा। अब ध्यान रहे रिस्क फ्री रेट के अंदर ही इंक्लूड रहता है इन्फ्लेशन। इन्फ्लेशन वगैरह को ध्यान में रखते हुए आपको रिस्क फ्री रेट मिल जाता है, क्योंकि इन्फ्लेशन तो हर चीज में होना है, इन्फ्लेशन का रिस्क से कोई लेना देना नहीं, तो रिस्क फ्री रेट जो रहेगा वो इंक्लूडिंग इन्फ्लेशन ये तो मिलेगा ही आपको। अब बॉन्ड वगैरह में भी पैसा लगाओगे, आप बोलोगे देखो इन्फ्लेशन वगैरह भी हो रहा है, हमें उस हिसाब से हमें रिस्क फ्री रेट आप दीजिए, तो रिस्क फ्री रेट हमें मिल जाएगा। लेकिन अगर हम किसी ऐसे प्रोजेक्ट में पैसा लगाए जिसमें रिस्क हो, तो इसके चलते अगर मान लो मैंने गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में या फिर ऐसे प्रोजेक्ट में पैसा लगाया है जहां पर कोई रिस्क ही नहीं है, वहां पर मैं बोलूंगा मुझे रिस्क फ्री रेट दे दीजिए, बात खत्म। लेकिन मैं ऐसे अगर किसी प्रोजेक्ट में पैसा लगाऊं जहां पर रिस्क इन्वॉल्व है, तो क्या उस रिस्क के लिए मुझे कंपनसेशन नहीं चाहिएगा, एक्स्ट्रा से मुझे प्रीमियम नहीं चाहिएगा? यस चाहिएगा। तो वहां पर हम क्या करते हैं, रिस्क फ्री रेट तो लेते ही हैं, साथ साथ में हम क्या मानते हैं पता है, कंपेंसेशन फॉर रिस्क अंडरटेकन। यानी मेरा कहने का मतलब साफ इतना है, ऐसा प्रोजेक्ट जिसमें कोई भी रिस्क ना हो, जिसका एसडी जीरो आ रहा है, वेरिएंस जीरो आ रहा है, वहां पर आप कौन सा रेट का इस्तेमाल करोगे डिस्काउंटिंग करने के लिए? जो फ्यूचर के कैश फ्लो से उसको डिस्काउंटिंग करने के लिए कौन सा रेट का इस्तेमाल करोगे? रिस्क फ्री रेट, उसमें इंक्लूडिंग इन्फ्लेशन हो जाएगा। लेकिन अगर आप कोई ऐसा प्रोजेक्ट में पैसा लगा रहे हो जिसके अंदर रिस्क है, तो वहां पर आप सिर्फ रिस्क फ्री रेट से आपका पेट नहीं बढ़ेगा, आपको जो रिस्क आपने उठाया उसका कंपेंसेशन भी चाहिएगा। यानी डेट इज अल्टीमेटली हम क्या लेते हैं, डेट इज रडार, यानी रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंट रेट क्या होता है, एक आरएफ होता है प्लस रिस्क प्रीमियम होता है।
R F plus risk premium होता है। ये दोनों चीज़ हमें चाहिए होते हैं यहाँ पर। तो इसी के लिए मैं एग्जाम्पल अभी फ्रेम नहीं करूंगा। क्या मतलब एग्जाम्पल फ्रेम करके हम टाइम को खराब करें, क्वेश्चन है वो क्वेश्चन के साथ हम करते हैं, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा हमारा। इस बहाने एग्जाम्पल का एग्जाम्पल, क्वेश्चन का क्वेश्चन दोनों हो जाएगा हमारा, तो सेंस नहीं बनेगा ना अननेसेसरीली हम एग्जाम्पल बनाए फ्रेम करें, वो आपको बस धोखा देने वाला बात होगा कि ठीक है आपको बस खुश करने के लिए। तो मैं थोड़े ना आपको खुश करने के लिए पढ़ा रहा हूँ, मुझे तो दोनों चीज़ ध्यान रखना है कि आपका ज़्यादा समय भी खराब ना करूँ और आपको सब कुछ पढ़ा दूँ ताकि एग्जाम में कुछ भी आप आराम से उसे संभाल लो। तो अब देखिए यहाँ पर हम इलस्ट्रेशन सेवन की बात करते हैं, मतलब हमें दोनों चीज़ों का ध्यान रखना, समय और अच्छी पढ़ाई, क्वालिटी पढ़ाई, दोनों चीज़ हमारी होनी चाहिए, वही हमारा एक्सपेक्टेड रहेगा। देखिए तो ये वाला क्वेश्चन अभी हम करते हैं, बताइए परफेक्ट है यहाँ पर। अब देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, an enterprise is investing hundred lakh in a project. Invest क्या कर रहा है ये, हंड्रेड लाख रुपीस प्रोजेक्ट में लगा रहा है। रिस्क फ्री रेट दिया हुआ है आपका seven percent, risk premium expected by the management seven percent. तो आप बताओ मुझे रडार क्या होगा, आप मुझे बताइए risk adjusted discount rate radar क्या होगा, ये होगा R F plus risk premium. R F कितना है, सेवन परसेंट है, और आपका रिस्क प्रीमियम कितना है, सेवन परसेंट है। कितना आ गया ये, ये आ गया फोर्टीन परसेंट। यानी रडार हमारा फोर्टीन परसेंट है, रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंट रेट हमारा फोर्टीन परसेंट है और आपका रिस्क फ्री रेट सेवन परसेंट है। The life of the project is five years. Following are the cash flows data estimated over the life of the project. तो देखिए पांच अलग अलग साल दिया हुआ है जिसका कैश फ्लो भी हमें बता दिया। हमें क्या बोला देखो नीचे पूछा क्या गया ये ध्यान दो, calculate NPV of the project based on risk free rate and also on the basis of risk adjusted discount rate. दोनों के बेसिस में पूछा, बोला कि रिस्क फ्री रेट को ध्यान में रखते हुए भी बताइए और रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंट रेट को भी ध्यान में रखते हुए बताइए। हालांकि हम दोनों में से एक ही इस्तेमाल करेंगे प्रैक्टिकल लाइफ में, उसके लिए हम क्या चेक करेंगे, हम देखेंगे कि अगर प्रोजेक्ट में कोई भी रिस्क नहीं है, प्रोजेक्ट में जीरो रिस्क है, तो ऐसे सिचुएशन में हम क्या करते हैं, सिर्फ आरएफ ले लेते हैं। अगर प्रोजेक्ट में रिस्क है तो रिस्क है तो प्रीमियम भी लगेगा, तब हम आरएफ प्लस रिस्क प्रीमियम दोनों लेंगे, रडार लेंगे हम यहाँ पर। तो अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, देखो देखो मैं ऐसे तो टेबुलर फॉर्म में ऐसे भी हम कर सकते हैं, zeroth year, first year, second year, third year, fourth year, और ऐसे भी पूरा मार्क्स मिलेगा आपको। Twenty five, sixty, seventy five, eighty, sixty five, इन सबको खींच लेंगे।
इन सबको खींच लेंगे, है ना, इन सबको खींच लेंगे कौन से रेट से। अगर पहले आरएफ की बात करें, है ना, पहला वाला basis risk free rate basis, risk free rate basis की अगर हम बात करें तो हम क्या करेंगे, सेवन परसेंट से खींचेंगे। क्या करेंगे, twenty five divided one point zero seven equal M plus कर दिया, sixty divided by one point zero seven equal equal M plus कर दिया, seventy five divided one point zero seven equal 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 M plus कर दिया तीन बार, eighty divided one point zero seven चार बार इक्वल दबा के एम प्लस कर दिया, और sixty five divided one point zero seven पाँच बार इक्वल दबा के एम प्लस कर दिया, एम आर सी कर दिया। I think two forty four के आसपास आ रहा है, ये आ रहा है हमारा। लेकिन मैं आपको बता दूं एग्जाम में हम ऐसे नहीं करते, एग्जाम ओरिएंटेड थोड़ा सा थोड़ा सा आईसीआई स्टाइल में करते, सीखने के लिए ठीक है, सिखा दिया मैंने अच्छे से। हम एग्जाम ओरिएंटेड क्या करेंगे पता, हम बोलेंगे कैश फ्लोज क्या है हमारा, twenty five, sixty, seventy five, eighty और सिक्सटी फाइव है, ये हमारा कैश फ्लो हो गया। अब इसमें हम क्या करेंगे, प्रेजेंट वैल्यू, इसको प्रेजेंट वैल्यू में पुल करेंगे, PV at the rate seven percent. हमें प्रेजेंट वैल्यू में तो लेके आना है, तो ट्वेंटी फाइव को वन ईयर बैक लेके आना है। ये फर्स्ट ईयर का है, ये सेकेंड ईयर का है, ये थर्ड ईयर का, ये फोर्थ ईयर का, ये फिफ्थ ईयर का है। तो यहाँ पर पीवी को वैसे भी करो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट हम ऐसे कर लेते हैं ना, क्या दिक्कत। देखो ध्यान देना यहाँ पर आप, तो ट्वेंटी फाइव पीवी क्या लेंगे हम, पीवी कैसे लेंगे हम यहाँ पर, हम बोलेंगे सेवन परसेंट का हमें प्रेजेंट वैल्यू चाहिए, वन रुपी कम ले लेंगे यहाँ पर। तो वन रुपी अगर एक साल बाद वन रुपी है, उसका प्रेजेंट वैल्यू क्या होगा, one divided one point zero seven equal करेंगे तो पहले वाले का पीवी आ जाएगा point nine three four five आ रहा है, हम इसको पॉइंट नाइन थ्री फाइव ले लेते हैं तीन डिजिट में। दूसरे वाला का आ रहा है पॉइंट एट सेवन थ्री, तीसरे वाले का आ रहा है point eight one six two nine, point eight one six लेंगे, पॉइंट सेवन सिक्स टू एट है तो पॉइंट सेवन सिक्स थ्री ले लिया हमने, पॉइंट सेवन वन टू नाइन है पॉइंट सेवन वन थ्री, ये हमने पीवी ले लिया। मैंने हमने बोला कि वन रुपी अगर एक साल के बाद होता उसका प्रेजेंट वैल्यू इतना होता, वन रुपी अगर दो साल के बाद होता तो उसका प्रेजेंट वैल्यू इतना होता, वन रुपी थ्री इयर्स के बाद होता तो उसका प्रेजेंट वैल्यू जीरो ईयर में इतना होता, वन रुपी फोर इयर्स के बाद होता तो उसका प्रेजेंट वैल्यू जीरो ईयर में इतना होता, वन रुपी फाइव इयर्स के बाद होता तो उसका प्रेजेंट वैल्यू इतना रहता। तो अगर वन रुपी आपका एक साल के बाद होता उसका प्रेजेंट वैल्यू इतना है तो ट्वेंटी फाइव का कितना होगा आपका?
कितना होगा twenty five, twenty five into point nine three five, twenty three point three seven five आ गया ये। दूसरा वाला sixty into point eight seven three, fifty two point three eight आ गया ये। Next seventy five into point eight one six, sixty one point two आ गया ये। फिर आपका एट्टी इंटू पॉइंट सेवन, थोड़ा सा लेबर वर्क हो रहा है यहाँ पर, उपाय नहीं है, है ना, ये आ गया सिक्सटी वन पॉइंट जीरो फोर, थोड़ा सा लेबर वर्क हो रहा है। Sixty five into point seven one three, forty six point three four five. देखिए तो अब मुझे इसका टोटल आप लोग खुद बताओगे, मैं नहीं बताऊंगा, आप लोग खुद बताओगे मुझे। मुझे फटाफट से बताइए इसका टोटल क्या होगा, टोटल बता दो मुझे फटाफट से कितना होगा इसका। चलो ना इसको एग्जाम ओरिएंटेड को नीचे करते हैं। सारे जो कैश फ्लोस होंगे उसका प्रेजेंट वैल्यू कितना है, two forty four point three four. पहले भी तो ये आया था, यस थ्री सेवन आया था, वो तो ती, यहाँ पर तीन डिजिट का कर रहे हैं ना, इसलिए हल्का सा फर्क है, वो मायने नहीं रखेगा। ये आया। अब हमारा इनिशियल इन्वेस्टमेंट कितना था, हंड्रेड लाख इनिशियल इन्वेस्टमेंट है, हंड्रेड का इनिशियल इन्वेस्टमेंट है, तो one forty four point three four हमारा एनपीवी हो गया। तो यहाँ पर तो हम ओवरऑल एनपीवी निकाल रहे हैं, है ना, पूरा नेट। तो यहाँ पर भी जैसे अगर आप चाहो, अगर आप चाहो कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन निकालना, कैसे निकालोगे? मैंने क्या बोला था उसके लिए रिस्क चाहिए। अच्छा यहाँ पर निकाल ही नहीं सकते, सॉरी गलती हो गई, निकाल सकते हैं। उसके लिए हमारा एक्सपेक्टेड कैश फ्लो वगैरह देना होना था, ये तो नहीं, ये तो हर साल का है, प्रोबेबिलिटी वगैरह रहता तब निकालते हैं। यहाँ पर गलती होगी, यहाँ पर नहीं निकाल सकते। अगर निकालते, अगर मान लो एसडी निकाला हुआ रहता या एसडी का इन्फॉर्मेशन दिया हुआ रहता, तो एसडी को इससे डिवाइड कर देते, हमारा कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन आ जाता एसडी को इससे डिवाइड करने पर, है ना। तो ये हमारा एक तो हो गया। दूसरा वाला अब हम करते हैं, अब दूसरा वाला रडार के बेसिस में करेंगे। देखो इस बार फोर्टीन परसेंट से पुल करेंगे, रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंट रेट फोर्टीन।
रडार के बेसिस में क्या हमारा प्रोजेक्ट का एनपीवी होगा। तो कैश फ्लो तो हमारा वही है जो दिया हुआ है। अब इस बार मैं क्या करूंगा, one divided one point one four equal point eight seven seven one, point eight seven seven लिख दिया, सही है ना। फिर point seven six nine, point seven seven zero, तीन डिजिट यूजुअली एग्जाम में ले सकते हो आप, ठीक है। ज़्यादातर आईसीए भी थ्री डिजिट ही लेते हैं। Point six seven five, point five nine two zero, वैसे भी कर सकते हो, मैंने बोला ऐसे में भी कोई दिक्कत नहीं है, बट आईसीए वाला स्टाइल ऐसा है जो मैं बता रहा हूँ अभी। पॉइंट फाइव वन नाइन ये किया प्रेजेंट वैल्यू में, twenty five into point eight double seven, twenty one point nine two five, sixty into point seven seven, forty six point two, seventy five into point six seven five, fifty point six two five, eighty into point five nine two, forty seven point three six, sixty five into point five one nine, thirty three point seven three five. ये आ गया। इसका टोटल कोई मुझे बता सकते हैं? सही है ना? सही है, इसका टोटल मुझे बता दो कोई। ये सृष्टि जी आपने अलग वे में किया होगा तो थोड़ा अलग आया, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। टोटल मुझे बता दीजिए फटाफट से, टोटल कितना आया? One ninety nine point seven eight five आया क्या? और इनिशियल इन्वेस्टमेंट तो वही हंड्रेड है, तो एनपीवी कितना आया? Ninety nine point seven eight five का एनपीवी आया, ठीक है। अब एक बात बताओ मुझे, अब इसमें ये डिसाइड मत करना, ये मत बोलना कौन सा प्रोजेक्ट बेटर है, प्रोजेक्ट एक ही है मेरे भाई, प्रोजेक्ट एक ही है, बस एक बार हमने सेवन परसेंट से खींचा, एक बार हमने फोर्टीन परसेंट से खींचा। ऑब्वियसली बात है जितना ज़्यादा रेट से खींचोगे उतना कम आएगा प्रेजेंट वैल्यू। सेवन परसेंट की अगर रिक्वायर रेट होती तब एनपीवी आपका वन फोर्टी फोर आता, फोर्टीन परसेंट की रिक्वायर रेट मतलब ज़्यादा रिक्वायर रेट है तो एनपीवी उसमें ninety nine point seven eight five आ रहा है। तो यहाँ पर ये दोनों आंसर हमने निकाल लिया, दैट्स इट, बात खत्म। तो यहाँ पर वही है रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंट रेट जो मैंने आपको बताया था ना, वो और कुछ नहीं है, risk free rate plus risk premium है। मतलब जो कैश फ्लो में रिस्क होते हैं ना, वो कैश फ्लो में जो रिस्क होता है उस रिस्क के बदले हमें प्रीमियम चाहिए, और वो प्रीमियम हम क्या करते हैं, डिस्काउंट रेट में एडजस्ट कर देते हैं। जैसे हम जो प्रोजेक्ट, कोई भी प्रोजेक्ट हम प्लान कर रहे हैं कि उसमें हम काम करेंगे, अगर हमें दिख रहा है फ्यूचर में उसमें रिस्क होगा तो ऑब्वियसली बात है हम वो रिस्क को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि वो जो कैश फ्लो वो एक्चुअल नहीं है, उस कैश फ्लो में क्या है, रिस्क है, तो वो रिस्क को ध्यान में रखते हुए हम क्या करते हैं, हम अपना डिस्काउंट रेट यानी अपना रिक्वायरमेंट जो है वो बढ़ा देते हैं। हम बोले यार हमें ज़्यादा रिक्वायरमेंट चाहिए क्योंकि हम रिस्क ले रहे हैं ना यहाँ पर। ये तो पहली क्लास में बताया था, अगर मान लो मैं कहीं पर इन्वेस्ट करता हूँ, मान लो टेन परसेंट मिलेगा मुझे, अपना धंधा करना चाहता हूँ, अपने धंधे में रिस्क है, तो मैं बोलूँगा टेन परसेंट से मेरा मन नहीं भरेगा, मैं रिस्क ले रहा हूँ, रिस्क के लिए मुझे प्रीमियम भी चाहिए, है ना। हम मैचेस वगैरह देखते हैं, आप देखना जब मैचेस वगैरह हुआ था, मान लो इंडिया ऑस्ट्रेलिया का मैच हो रहा है और आपको देखा कि इंडिया की हालत खराब है, मान लो फॉर एग्जाम्पल रिस्क इंडिया में जाता है, तो आप वैसे सिचुएशन में इंडिया में पैसा लगाओगे आपको डबल ट्रिपल चौपल पैसा मिलेगा, रिस्क ज़्यादा है वहाँ पर, तो जितना ज़्यादा रिस्क उतना ज़्यादा आपको भाव मिलता है, मतलब ये आपको समझना है, ठीक है। जैसे आपका वर्ल्ड कप था, तो वर्ल्ड कप में क्या हुआ था, ट्वेंटी थ्री वर्ल्ड कप में आपका क्या हुआ था, वहाँ पर इंडिया की पोजीशन खराब थी, बहुत कम टारगेट दिया था, तो वहाँ पर मैंने देखा था कि स्टार्टिंग में ना बहुत मतलब तीन गुना पैसे मिल रहे थे, मतलब इंडिया में अगर जीत में पैसे लगाऊं तीन गुना पैसे मिल रहे थे। फिर जब तीन विकेट चला गया तब बराबरी में आ गया, बराबरी क्या सिक्सटी फोर्टी आ गया, यानी इंडिया में पैसा लगाओगे तो आपको पकड़ के चलो पूरा भी नहीं मिलेगा, डबल भी नहीं मिलेगा, थोड़ा कम ही मिलेगा, तो वैसा सिचुएशन आ गया मतलब। तो जहाँ जितना ज़्यादा रिस्क होता है उतना ज़्यादा आपको प्रीमियम मिलता है। तो आप देखिए ये हमने समझ लिया यहाँ पर पूरा अच्छे से। अब मैं आपको समझाऊंगा एक और topic, that is what certainty equivalent. ये भी बहुत सिंपल है, सर्टेनिटी इक्विवेलेंट। एक बात बताओ, ये सर्टेनिटी इक्विवेलेंट समझाने के लिए मैं आपको एक सिंपल सी बात बताता हूँ। मान लीजिए फॉर एग्जांपल आप दोनों ग्रुप की तैयारी करो, first group CA final, CA final second group की तैयारी, और उसमें छः पेपर्स है। आपने सोचा कि थ्री हंड्रेड लाऊंगा तो मैं पास हो जाऊंगा, और आप पता है आपकी तैयारी भी जो है ना वो थ्री हंड्रेड की तैयारी है, आपके दिमाग में चल रहा तीन सौ लाने हैं बस, और तीन सौ की आप तैयारी कर रहे हो, रिस्क है कि नहीं? सोचो, मान लो फॉर एग्जाम्पल अगर आपका जो परफॉर्मेंस तीन सौ का था, टेन परसेंट से अगर आपका परफॉर्मेंस बिगड़ गया, टेन परसेंट एडवर्स हो गया आपका, है ना, आपका एग्जाम उतना अच्छा नहीं हुआ, या फिर टेन परसेंट ऐसे नहीं आपके नंबर काट दिए, तो आपका थ्री हंड्रेड का आपने तैयारी किया था, आपका आएगा कितना, टू सेवेंटी आएगा, आप तो फेल हो गए, आप तो फेल हो गए ना, पर वहां पर आप पास कहाँ हुए, आप तो फेल हो गए। यानी मेरा कहने का मतलब ये है कि आप यहाँ पर कुछ एक मार्जिन रहता है। सर्टेनिटी इक्विवेलेंट का मतलब क्या है, जैसे मैं आपको एग्जांपल के साथ समझाऊं कैश फ्लोज में, जैसे मान लो फॉर एग्जांपल आपको लगता है कि फर्स्ट ईयर में आपका कैश फ्लो जो है ना वो सेवेंटी लाख होगा, सेकेंड ईयर में आपको लगता है सिक्सटी फाइव लाख होगा, थर्ड ईयर में आपको लगता है फोर्टी लाख होगा, फिफ्थ फोर्थ ईयर में आपको लगता है एट्टी लाख होगा, फिफ्थ ईयर में आपको लगता है नाइन्टी लाख होगा। तो मैंने आपसे पूछा आपका, आपका जो प्रोजेक्ट है उस प्रोजेक्ट में क्या ये कैश फ्लोज होगा, आपने बोला हाँ। मैंने पूछा क्या इसमें रिस्क है, क्या श्योर है ये होगा, आप बोलोगे नहीं श्योर तो नहीं है, श्योर तो नहीं है कि ये होगा, पर हाँ ये कैश फ्लो लग रहा है मुझे। मैंने बोला सर्टिनिटी के साथ बताओ ना कि कितना कैश फ्लो होगा। तो अब आपका दिमाग घूम गया, आप बोलोगे सर्टिनिटी चाहिए, तो मैंने आपको बोला सर्टिनिटी के साथ कि देख सर्टिनिटी, इसमें तो सर्टिनिटी है, फिफ्टी लाख तो सर्टिन है, फिफ्टी लाख तो सर्टेन है कि मेरा कैश फ्लो होगा ही होगा, कम से कम फिफ्टी लाख तो मेरा कैश फ्लो होगा। मुझे पता अपने पास एक्सपीरियंस है, कुछ भी हालात आ जाए, रिसेशन आ जाए, जो भी हालात आ जाए, फिफ्टी लाख तो मेरा कम से कम होगा। ये सर्टिनिटी मतलब सर्टीन के बराबर है, लग रहा है सर्टिनिटी इक्विवेलेंट, मतलब सब्सटेंशियली लग रहा है कि इतना हो जाएगा। दूसरा सेकेंड ईयर का मैंने पूछा, ऐसे तो सिक्सटी फाइव लाख है, मैंने आपसे पूछा सर्टिनिटी बताओ, सर्टिनिटी कितना है, आपने बोला सर्टेन है कि फोर्टी फाइव लाख तो हो गई, सर्टेन है फोर्टी फाइव लाख हो गई। थर्ड वाले में पूछा कितना होगा सर्टिनिटी, आपने बोला फोर्टी लाख तो होना चाहिए, पर सर्टेनिटी हम आपको दे सकते हैं कि थर्टी लाख तो सर्टेन हो गई। यहां पर हम सर्टेनिटी दे रहे हैं कि चलो यहां पर फिफ्टी फाइव लाख की हम सर्टेनिटी दे रहे हैं कि फिफ्टी फाइव, और यहां पर भी हम सर्टेनिटी दे रहे हैं कि फिफ्टी फाइव लाख तो हम कमाएंगे, इसकी हम सर्टेनिटी। तो ये हमने बोला सर्टेनिटी ये कैश फ्लो होगा। अब बताओ ये कैश फ्लो में रिस्क है कि नहीं है, मुझे बताइए ये कैश फ्लो में रिस्क है या नहीं है? इसमें रिस्क है, नो, इसमें सर्टेनिटी नहीं है। तो इसमें हमें क्या यूज करना चाहिए? Risk adjusted discount rate use करना चाहिए, आया ना मुझे बोलो। इसमें हम रडार यूज करेंगे, risk adjusted discount rate use करेंगे। अब बताओ ये वाला जो कैश फ्लो है इसमें कोई रिस्क है क्या? इसमें कोई रिस्क नहीं है, क्योंकि सर्टेनिटी वाला मैंने बताया cash flow, no risk on cash flow, ये सर्टेन है, इसमें सर्टेनिटी है, इसी को हम बोलते हैं सर्टेनिटी इक्विवेलेंट, ये सर्टेनिटी है। तो इसमें मुझे बताइए क्या मुझे रडार यूज करना चाहिए? अगर मैं ये कैश फ्लो को कंसीडर ही नहीं करूं, अगर मैं इस कैश फ्लो को कंसीडर नहीं करके ये वाला कैश फ्लो अगर मैं कंसीडर करता हूं, तो बताइए क्या मुझे रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंट रेट इस्तेमाल करना चाहिए कि रिस्क फ्री रेट इस्तेमाल करना चाहिए? आप मुझे ये बताइए, आप अपने लॉजिक से मुझे बताइए कि मुझे इसमें रिस्क फ्री रेट यूज करना चाहिए कि risk adjusted discount rate use करना चाहिए। आप बताओ रिस्क फ्री यूज करें और रडार यूज करें, आप बताइए क्या यूज करना चाहिए हमें इसमें, आपका लॉजिक क्या कहता है इसमें क्या यूज करना चाहिए? आर ए डी आर की रिस्क फ्री रेट यूज करना चाहिए? मुझे सबसे जवाब चाहिए, प्लीज फटाफट से जवाब दो क्या यूज करना चाहिए। कृष्णा जी का आंसर आ गया रिस्क फ्री, बाकी बच्चों का क्या? बाकी बच्चे भी तो रिप्लाई करें, गलत होगा चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। सबका आंसर आने लग गया रिस्क फ्री, ऑब्वियस सी बात है रिस्क फ्री हम इस्तेमाल करेंगे, आर ए डी आर हम यूज नहीं करेंगे। क्यों करेंगे भाई? आर ए डी आर हम यूज कब करते हैं? जब कैश फ्लो में रिस्क होता हो। जो कैश फ्लो हमने प्रेडिक्ट किया अगर उसमें रिस्क होगा तभी तो आर ए डी आर यूज करेंगे, इसमें तो कोई रिस्क है ही नहीं, है ना, इसमें तो कोई रिस्क है ही नहीं, तो फिर हम क्यों यूज करें? तो अब हम क्या करते हैं कि एग्जाम्पल करते हैं।
कैश फ्लोस हमने लिया, ईयर 1 2 3 4 ईयर हो गया, 90,000 ले लिया, 90,000, 95,000, 1,02,000, ये मैंने कैश फ्लो लिया। और इसमें मैं सर्टेनिटी इक्विवेलेंट ले लेता हूँ, 70% है, इसमें भी 70% है, 70% है, और इसमें मान लो 80%। ये क्या हो गया पता है? ये मतलब हम कह रहे हैं कि देखो 90,000 हम सोच रहे हैं कि कैश फ्लो होगा, पर 70% तो हम कैश फ्लो जनरेट करेंगे, इसका सर्टेनिटी है। तो मतलब आपका सर्टेनिटी इक्विवेलेंट कैश फ्लो क्या होगा, सर्टेनिटी इक्विवेलेंट कैश फ्लो क्या होगा? 90,000 हम नहीं लेंगे, अगर हम ये चाहे ये भी ले सकते हैं। इसके लिए हम कौन सा टेक्निक यूज करेंगे, इनको रडार से पुल कर दो। एक तो इसमें हम क्या कर सकते हैं, इसको रडार से पुल कर देंगे, बात खत्म, ये कैश फ्लो को रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंट रेट। और या फिर हम सर्टेनिटी इक्विवेलेंट कैश फ्लो ले लें, 90,000 का 70% कितना होगा, 63,000 ले लिया हमने। 80,000 का 70% कितना होगा, 56,000 ले लिया मैंने। 95,000 का 70% कितना ले लिया मैंने, 66,500 ले लिया मैंने। 1,02,000 का 80% कितना ले लिया मैंने, 81,600 ले लिया मैंने। और 1,05,000 का 80% कितना हो गया, 84,000 ले लिया मैंने। ये मैंने कैश फ्लो ले लिया। अब आप बताइए इसमें मैं क्या रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंट रेट का इस्तेमाल करूं? नहीं, इसमें मुझे इस्तेमाल करना चाहिए रिस्क फ्री रेट का। तो आप बताइए ये सारे में मेरा क्या लगेगा, use of risk free rate NPV. तो ये कैश फ्लोस में हम क्या करेंगे, आरएफ का इस्तेमाल करेंगे और उसके बाद कैश इनफ्लो का प्रेजेंट वैल्यू आ जाएगा हमारा, है ना, प्रेजेंट वैल्यू आ गया हमारा। और फिर हम क्या करेंगे, एनपीवी निकाल लेंगे कैश आउटफ्लो जो होगा उसके जरिए। तो अब ये चीज आपको समझ में आए। तो ये देखो कन्वेंशनल टेक्निक में दो ही टेक्निक था, कितना कितना सिंपल टेक्निक था। एक रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंट रेट था, हमें पता है जब आपका ओवरऑल कैश फ्लो जिसमें रिस्क है आप आरएडीआर से पूल कर दो, और अगर मान लीजिए आपने सर्टेनिटी इक्विवेलेंट इस्तेमाल कर दिया आप आरएफ से पुल करोगे, तो दोनों से ही आपका आंसर आएगा, दोनों अप्रोच चलता है।
आप या तो फिर आर ए डी आर अप्रोच इस्तेमाल करो या फिर आप सर्टेनिटी इक्विवेलेंट अप्रोच का इस्तेमाल करो। बस ये ध्यान रखना, आर ए डी आर अप्रोच में आप रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंट रेट का इस्तेमाल करोगे, बट सर्टेनिटी इक्विवेलेंट में आप क्या करोगे, किसका इस्तेमाल करोगे, रिस्क फ्री रेट का इस्तेमाल करोगे, क्योंकि वहां पर आपने रिस्क को हटा दिया, सर्टेनिटी कैश फ्लो आप ले रहे हो यहाँ पर। तो ये चीज भी मैंने आपको पूरा का पूरा एकदम अच्छे से क्लियर करवा दिया है। तो अगर मैंने ये क्लियर करवा दिया तो बनता है हमारा क्वेश्चन करना भी हमारा बनता है। तो चलिए इलस्ट्रेशन 8 में आपके साथ डिस्कस कर लेता हूँ अच्छे से। कितना मजा आ रहा है देखो, इलस्ट्रेशन तो सारे आराम से हो गए, कोई टेंशन की बात ही नहीं है। मतलब पूरा चैप्टर देखना इजी बना दूंगा। इवन मैं एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी कराऊंगा आप लोग को, जो एक्स्ट्रा क्वेश्चन पहले आईसीए का प्रैक्टिस मैनुअल वगैरह में था लेकिन अभी आपके स्टडी मटेरियल में नहीं डाला गया, वो भी करेंगे। ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ इजी इजी करा के छोड़ दूंगा, सब कुछ कराऊंगा, वो भी इजी बनाऊंगा, टफ तो कुछ रहने नहीं दूंगा आपकी ज़िंदगी में। और हम सारा क्वेश्चन करेंगे, कोई भी प्रकार का हम रिस्क नहीं उठाएंगे, है ना। सारा कंसेप्ट में भी कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा, क्वेश्चन में भी कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा, इस बात का वादा रहा। चलो तो देखिए आगे बढ़ते हैं अब हम। If investment proposal cost rupees 45 lakh and risk free rate is 5%, देखो यहाँ पर दे दिया इन्होंने रिस्क फ्री रेट, पर एग्जाम में कंफ्यूज करने के लिए पता दोनों दे देंगे, आरएफ भी दे देंगे, आरएडीआर भी दे देंगे, और या फिर इसका एमसीक्यू भी बन जाएगा, एमसीक्यू बन जाएगा कि सर्टेनिटी इक्विवेलेंट में आप किससे पुल करोगे, आपको दिया हुआ रहेगा आरएफ का रेट ये ये है, बताओ, एमसीक्यू बन जाएगा। तो कंसेप्ट क्लियर रहेगा तभी तो एमसीक्यू हैंडल कर पाओगे। तो अब देखिए यहाँ पर आपका कैश फ्लोज दिया हुआ है हमें, यहाँ पर हमें कैश फ्लोज दिया हुआ है क्या, आज मैं ना एक्स्ट्रा टॉपिक नहीं कराऊंगा, ठीक है, कुछ कुछ क्वेश्चन करा के छोड़ दूंगा। एक्चुअली कल मेरे भैया की सगाई है तो उसके लिए बहुत काम करना पेंडिंग है, और कल इसलिए मैंने बोला ना कल क्लास भी नहीं होगी, बहुत सारा काम पेंडिंग पड़ा हुआ है, मतलब वो सारा आज निपटाना है। फिर भी मैं सोचा क्लास का फ्लो नहीं तोड़ता हूँ, तो मैं सोचा आज तो क्लास करवाता हूँ, बट शॉर्ट क्लास करवाऊंगा, बहुत कुछ काम बाकी है। आज कंसेप्ट एक्स्ट्रा नहीं कराऊंगा, क्वेश्चन करा दूंगा एक्स्ट्रा, कुछ कुछ क्वेश्चन करा के कुछ कुछ होमवर्क दे दूंगा आप लोग को मैं, ठीक है। और फिर परसों मिलेंगे हम, तब परसों से हम सॉफ्टवेयर में मिलेंगे पूरा, तब तक सारा चीज़ आप लोग का सॉफ्टवेयर का हो भी जाएगा। और सब ग्रुप को ज्वाइन कर लेना, ठीक है। और मेल नहीं मिला आप लोग को, अगर आप लाइव बैच के स्टूडेंट हो आपको मेल नहीं मिला तो आप टीम को कॉन्टेक्ट कॉन्टेक्ट कीजिएगा। ठीक है, सर्टेनिटी इक्विवेलेंट आपका दिया हुआ है यहाँ पर, तो हम क्या निकालेंगे, सर्टेनिटी इक्विवेलेंट कैश फ्लो।
तो अब देखिए यहाँ पर टेन लाख पे point nine zero certainty equivalent है तो कितना आएगा, नाइन लाख रुपीस आएगा। अमित जी कल कॉन्ग्रेचुलेट करना, आज मत, मत करो, कल हो जाए ना उसके बाद कॉन्ग्रेचुलेशन, ठीक है। तो देखिए फिफ्टीन लाख का eighty five percent, twelve lakh seventy five thousand, फिर ट्वेंटी लाख का eighty two percent, sixteen lakh forty thousand, फिर ट्वेंटी फाइव लाख का seventy eight percent, nineteen lakh fifty thousand, ये आया हमारा। अब देखो ये सर्टेनिटी इक्विवेलेंट कैश फ्लो है, इसको हम प्रेजेंट वैल्यू में खींचेंगे आर एफ से। आर एफ कितना है, फाइव परसेंट है, तो पीवी फाइव परसेंट का हम निकाल लेते हैं, one divided one point zero five, point nine five two three, point nine five two लिख लेता हूँ मैं, point nine zero seven, point eight six four, point eight two three, क्या आएगा सर्टिनिटी इक्विवेलेंट कैश फ्लो क्या आएगा आपका, सॉरी प्रेजेंट वैल्यू आएगा नाइन लाख का point nine five two, eight five six eight double zero. सही जा रहे हैं ना, बता दो मुझे, कुछ गड़बड़ तो नहीं किया, कुछ गड़बड़ तो नहीं है, मुझे फटाफट से बता दो आप। फिर twelve lakh seventy five thousand into point nine zero seven, eleven fifty six four twenty five, sixteen lakh forty thousand point eight six four, fourteen one six nine six zero, फिर nineteen lakh fifty thousand into point eight two three, sixteen zero four eight five zero, ये आया। तो present value of cash flow क्या आ गया मुझे बता दो, निकाल लिया one four one six nine six zero की, अच्छा नहीं नहीं वो ठीक है, टोटल भी बता दो मुझे क्या आएगा, जल्दी से मुझे टोटल भी बता दीजिए। इनिशियल इन्वेस्टमेंट कितना लग रहा है, फोर्टी फाइव लाख लग रहा है।
निकाला five zero three five nine three five है क्या? फाइव अलग अलग बता रहे हो, five zero three five zero three five क्या? तो कितना आएगा? Five lakh thirty five thousand, zero thirty five का एन पी वी है। कितना अच्छे से हो गया देखो, कितना सिंपल है, कितना लॉजिकल है, कुछ टफ है ही नहीं। आप भी बोलो सर क्या ये सब पढ़ा रहे हो, मतलब क्या टफ ही नहीं लग रहा सर, तो कुछ कुछ ही टफ नहीं लग रहा है, मतलब क्या आप ऐसा लग रहा है स्कूल में पढ़ रहे हैं, CA Final पढ़ा रहे हो आप, कुछ टफ ही फील नहीं आ रहा अभी तक तो। आ रहा है कुछ टफ फील बताओ? CA Final पढ़ रहे हो, कोई टफ की फीलिंग ही नहीं आ रही है। सेंसिटिविटी एनालिसिस आगे हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे, ये मज़ेदार है, ये भी टफ नहीं है, ये भी टफ नहीं है। सेंसिटिविटी सिनारियो एनालिसिस भी टफ नहीं है, वो तो एकदम सिंपल है। सेंसिटिविटी एनालिसिस में हम वर्क देंगे, एक क्लास लगाएंगे और बहुत सारे क्वेश्चन करेंगे, ये बिल्कुल भी टफ नहीं है। अगली क्लास में हम डिस्कस करेंगे, डेट इज परसों। और अभी मैं आपको कराऊंगा एक बार टेस्ट योर नॉलेज के क्वेश्चन में आ जाओ। हमारे क्वेश्चन में आप स्क्रीन पे ध्यान दो, अगर आपके पास क्वेश्चन में नहीं, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, आप स्क्रीन पे ध्यान दीजिए। मैं अभी आपको एक क्वेश्चन कराता हूँ, एक अच्छा क्वेश्चन करते हैं, इसमें थोड़ा सा वर्किंग होगा, लेबर वर्क होगा आपका थोड़ा सा, ठीक है। यहाँ पर भी देखिए, ये तो सिंपल क्वेश्चन है, आपको मैं ये होमवर्क दूंगा, अभी होमवर्क कीजिएगा। क्वेश्चन टू सिंपल क्वेश्चन है, होमवर्क दूंगा मैं आप लोगों को। मैं अभी आप लोगों को करवाता हूँ question number one, question number one करते हैं अभी। एक बार आप खुद से ट्राई करना पसंद करोगे, मैं ही करा देता हूँ। चलो स्टार्ट करें, क्वेश्चन नंबर वन करते हैं, ये अच्छा लगेगा आप लोगों को, जल्दी से मिल जाएगा एम आर जी, थोड़ा थोड़ा कुछ कुछ छोटा छोटा करेक्शन है, जल्दी से मिल जाएगा। यस अनूप जी, उसका रिकॉर्डिंग का व्यू मिलेगा। आ जाओ question number one, Skylark Airways is planning to acquire a light commercial aircraft for flying clients at an investment of rupees fifty lakh. यानी ये क्या करना चाहता है, कोई एयरक्राफ्ट बनाएगा फ्लाइंग क्लास के क्लाइंट्स के लिए, लाइट कमर्शियल एयरक्राफ्ट बनाएगा और इन्वेस्टमेंट इसमें लगेगा इसका फिफ्टी लाख रुपीज। इसका एक्सपेक्टेड कैश फ्लो है after tax for the next three years दिया हुआ है, नेक्स्ट थ्री इयर्स का एक्सपेक्टेड कैश फ्लो दिया हुआ है। तो देखो हर कैश फ्लो में प्रोबेबिलिटी दिया हुआ है, उससे हमें expected cash flow first year का निकल जाएगा, सेकेंड ईयर का निकल जाएगा, थर्ड ईयर का कैश फ्लो निकल जाएगा। इनिशियल इन्वेस्टमेंट हमें पता ही है, इन सभी कैश फ्लो को प्रेजेंट वैल्यू में पुल करके हम एनपीवी निकाल लेंगे। मैं निकाल के दिखाऊंगा, एनपीवी तो आपका आ जाएगा। फिर ये पॉसिबल डेविएशन भी पूछ रहा है, मतलब ये रिस्क भी पूछ रहा है, तो हर ईयर का हमें रिस्क भी निकालना पड़ेगा। तो चलिए हम एक एक करके करते हैं ईयर वन का।
ईयर वन का अगर हम करें, हम बोले कैश फ्लो क्या है हमारा, ठीक है, ये है fourteen lakh, eighteen lakh, fourteen lakh, eighteen lakh, twenty five lakh और फोर्टी लाख है। ये आया हमारा। इस पे हम क्या लगाएंगे, प्रोबेबिलिटी लगाएंगे, point one, point two, point four, point three zero. तो फोर्टीन लाख का point one, one lakh forty thousand आएगा ये। एटीन लाख का टू थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड आएगा। ये क्वेश्चन में एक दो चीज़ बताना है मुझे आप लोग को, ध्यान देना अच्छे से। ट्वेंटी फाइव लाख का फोर्टी परसेंट कितना आएगा, टेन लाख आएगा। फोर्टी लाख का थर्टी परसेंट कितना आएगा, ट्वेल्व लाख आएगा। तो मेरा एक्स बार आ जाएगा, that is expected cash flow आ जाएगा हमारा, कितना आएगा बताओ, twelve lakh, twenty two lakh, twenty five, sixty, twenty six, twenty seven lakh आ रहा है हमारा, ट्वेंटी सेवन लाख आ रहा है, एक्स बार ये आ गया हमारा। अब हम क्या करेंगे, रिस्क निकालेंगे, एक्स माइनस एक्स बार कितना आएगा, fourteen lakh minus twenty seven, ये इससे माइनस करेंगे थर्टीन लाख आएगा। एटीन लाख माइनस ट्वेंटी सेवन लाख कितना आएगा, नाइन लाख आएगा। Twenty five lakh minus twenty seven lakh minus two lakh आएगा। ये सब माइनस पे होंगे ना, सब छोटा है। लास्ट वाला थर्टीन लाख प्लस में आएगा, लास्ट वाला थर्टीन लाख प्लस में आ गया। एक्स माइनस एक्स बार भी कर दिया। अब हम क्या करेंगे, x minus x bar whole square करने में हमारा धुआं निकलने वाला है। सोचो थर्टीन लाख का थर्टीन लाख करें कितनी दिक्कत होगी। इसके लिए बेहतर रहेगा, मैं क्या बोलूँ पता है, थर्टीन लाख, नाइन लाख और टू लाख है ना, मैं काम करता हूँ, मैं इसमें लैक्स लिख देता हूँ, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा, नहीं तो अननेसेसरीली पागल हो जाओगे आप। इसमें लैक्स लिख दो, और इसको भी हम क्या करते हैं पता है, ट्वेंटी सेवन लैक्स लिख देते हैं, बेहतर रहेगा आपका, तो पागल हो जाओगे आप। तो थर्टीन लाख इंटू थर्टीन लाख कितना आएगा, thirteen into thirteen one sixty nine lakh square हो जाएगा ये, है ना। नाइन नाइन जाए eighty one, eighty one lakh square हो जाएगा ये। टू टू जाए फोर, फोर लाख स्क्वायर हो जाएगा ये। और लास्ट वाला अब आपका कितना था, थर्टीन लाख था ना मेरे ख्याल से, twenty seven minus fourteen yes thirteen lakh था, ये भी आपको वन सिक्सटी नाइन लाख स्क्वायर हो जाएगा। ये x minus x bar whole square individual variance निकाल लिया। अब इसका हम क्या करेंगे, इसमें प्रोबेबिलिटी लगाएंगे हम, तो sixteen one sixty nine lakh square into point one zero करेंगे तो sixteen point nine lakh square आएगा। ये एटी वन का twenty percent eight eight sixteen point two lakh square आएगा ये, है ना। फोर लाख का फोर्टी परसेंट कितना आएगा, पॉइंट फोर का पॉइंट फोर ना पॉइंट वन सिक्स आएगा क्या? वन पॉइंट सिक्स आएगा, सॉरी, लैख स्क्वायर आ गया। फिर वन सिक्सटी नाइन लाख का थर्टी परसेंट कितना आएगा? Sixteen thirty two forty eight fifty point seven lakh square आएगा। Sixteen thirty two thirty three eighty three, बताओ मुझे आप लोग, eighty three, eighty four point three, eighty five point five आ रहा है क्या? ये आ रहा है क्या वेरिएंस? बता दो एक बार मुझे। तो आपका एस डी क्या होगा? इसका रूट होगा एस डी, बताओ सही है क्या? एक बार बता दो मुझे। नाइन पॉइंट टू फोर सेवन आ रहा है, बताओ मुझे जल्दी से, सही नहीं है क्या? सही है ना? यस, eighty five point four, eighty five point five पकड़ लिया, ठीक है। नाइन पॉइंट टू फोर सेवन आया, सही है। अच्छा सिक्सटीन पॉइंट नाइन था ऊपर वाला, कुछ गड़बड़, एटी फाइव पॉइंट फोर है ना, चलो ठीक है। एटी फाइव पॉइंट फोर का रूट कर देंगे, नाइन पॉइंट टू फोर लैक्स आ जाएगा, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर हमने क्या क्या निकाला, हमने यहाँ पर बोला एक्सपेक्टेड कैश फ्लो 27 लाख है, वेरिएंस हमारा आ गया कितना 85.4 लाख स्क्वायर, और एस डी स्टैंडर्ड डेविएशन आया 9.24 लाख। इसी प्रकार से क्या आप ईयर टू का निकालोगे खुद से, क्या ईयर टू का खुद से निकालना चाहोगे आप? 15, 20, 32, 45, मैं सीधा लैक्स में लिखता हूँ, 15, 20, 32, 45, ये निकाला हमने, प्रोबेबिलिटी डाला, कितना प्रोबेबिलिटी है, point one, point three, point four, point two. क्योंकि एक चीज़ मुझे बताना है, एनपीवी स्टैंडर्ड डेविएशन का भी एवरेज निकालना पड़ेगा हमें, प्रेजेंट वैल्यू, वो मुझे बताना आपको। आगे एक बार ये करने के बाद फिर हम आगे प्रोसीड कर पाएंगे। Point one, point three, point four, point two, point four, point two, ये प्रोबेबिलिटी अगर हम लगाएंगे तो उसके बाद हमारा एक्सपेक्टेड कैश फ्लो आ जाएगा 1.5, 20 लाख का पॉइंट थ्री सिक्स आएगा ये, थर्टी टू का point three three twelve, twelve point eight है ना, और ये फोर्टी फाइव का टू फोर पॉइंट फाइव नाइन आएगा ये, twelve nine twenty one, twenty seven, twenty eight, twenty nine point three.
ये आपका एक्स बार बोल दो, जो बोलो, या वाई बार बोल दो, यहाँ पर ट्वेंटी नाइन पॉइंट थ्री आ गया हमारा ये। अब y minus y bar gaps निकालेंगे हम, fifteen minus twenty nine point three कितना आएगा, फोर्टीन पॉइंट थ्री माइनस पे आएगा, ट्वेंटी यानी माइनस नाइन पॉइंट थ्री आएगा, थर्टी टू यानी टू पॉइंट सेवन आएगा, फोर्टी फाइव यानी फिफ्टीन पॉइंट सेवन आएगा। ये आ गया y minus y bar, y minus y bar whole square कर दो अब इसे। अब फोर्टीन पॉइंट थ्री सही जा रहे हैं ना हम एकदम अच्छे से, fourteen point three into fourteen point three ये आ गया two zero four point five, nine point three into nine point three eighty six point five, two point seven into two point seven ये आ गया सेवन पॉइंट थ्री। मैं राउंड ऑफ कर रहा हूँ, टू नाइन को थ्री कर दे रहा हूँ मैं। Fifteen point seven into fifteen point seven two forty six point five, ये हमने कर दिया। अब इस पर हम क्या करेंगे, प्रोबेबिलिटी लगा देंगे, प्रोबेबिलिटी लगा देंगे ना, कितना आएगा, ट्वेंटी पॉइंट फोर फाइव आएगा पहले वाले का, टू हंड्रेड फोर पॉइंट फाइव का ten percent, twenty point four five, eighty six point five का thirty percent, twenty five point nine five, seven point three आया था क्या ये, two point seven into two point seven, ये सेवन पॉइंट थ्री का फोर्टी परसेंट, टू पॉइंट नाइन टू, और टू फोर्टी सिक्स पॉइंट फाइव का ट्वेंटी परसेंट, फोर्टी नाइन। बताओ कितना आ रहा है, नाइन्टी एट पॉइंट सिक्स वन है क्या सबका, यही है क्या, नाइन्टी एट पॉइंट सिक्स वन का वेरिएंस आया। एस डी कितना होगा, नाइन पॉइंट नाइन थ्री। ये मिटा रहा हूँ मैं यहाँ पर और साइड में मैं लिख दे रहा हूँ एक्सपेक्टेड कैश फ्लो कितना आएगा, ट्वेंटी नाइन पॉइंट थ्री आया। वेरिएंस आया मेरा, वेरिएंस ऑफ एक्स लिख देते, ये वेरिएंस ऑफ वाई लिख देते, ये नाइन्टी एट पॉइंट सिक्स वन, ये है नाइन पॉइंट नाइन थ्री। अब ईयर थ्री की बात करते हैं। ईयर थ्री में क्या है, eighteen, twenty five, thirty five, forty eight.
48 लाख। ईयर थ्री का ये हो गया हमारा। प्रोबेबिलिटी आपका है point two point five, point two point five, point two point one. अब ये आप खुद से निकालो, मैं तब तक पानी पी के आया। मुझे यहाँ पर तीनों चीज़ें चाहिएगी, expected cash flow, variance of Z पकड़ लो इसको, और एस डी, ये तीनों चीज़ मुझे चाहिएगा। मैं पानी पी के आता हूँ, तब तक कंप्लीट कर देना, सबको कंप्लीट करना, फिर आगे का हम प्रोसीड्यूर बताएंगे आगे क्या करना है, है ना, आगे का प्रोसीड्यूर मैं बताऊंगा, फटाफट कंप्लीट करो। निकाला आप लोगों ने? एक्सपेक्टेड कैश फ्लो कितना निकाला बताओ, ये आप लोग खुद करना, मैं नहीं करूंगा ये, ठीक है, आप लोग खुद करना ये पूरा का पूरा काम। एक्सपेक्टेड कैश फ्लो कितना है मुझे बता दो, 27.9 क्या, और फिर बाद में मुझे सीधा मैं यहाँ पर लिखता हूँ Z minus Z bar whole square, ये कितना आया, variance of Z S D of Z कितना आया, वेरिएंस निकाला तो बताओ, कोई नहीं निकाल लो आराम से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ये आराम से निकाल लीजिए। 27.9 तो सही है, वो तो निकल गया, बता दिया, आगे का बताओ और तो कोई दिक्कत नहीं।
Seventy four point two nine ये आया, इसका रूट कर देते हैं, एट पॉइंट सिक्स टू आएगा, एट पॉइंट सिक्स वन नाइन को एट पॉइंट सिक्स टू पकड़ लेंगे। और एक्सपेक्टेड कैश फ्लो तो ट्वेंटी सेवन पॉइंट नाइन था ही। अब देखो हमें क्या मिल गया पता है, हमें तीनों साल का ये ईयर, अच्छा ये तो ईयर थ्री ऊपर लिखना चाहिए, यहाँ पर आएगा, यहाँ पर भी ईयर थ्री ऊपर आएगा। तो year one, year two, year three का हमने कैश फ्लो निकाल लिया। अब मैं क्या लिखूंगा पता है, मैं लिखूंगा अब ईयर्स, पहला साल, दूसरा साल, तीसरा साल, और एक्सपेक्टेड कैश फ्लो हम लिख लेंगे यहाँ पर। एक्सपेक्टेड कैश फ्लो हमारा क्या हर साल का निकाला ना हमने, ट्वेंटी सेवन पहले साल का और दूसरे साल का कितना है ट्वेंटी नाइन पॉइंट थ्री लाख और तीसरे साल का है ट्वेंटी सेवन पॉइंट नाइन लाख। ये हो गया हमारा कैश फ्लो हर साल का। अब इसे प्रेजेंट वैल्यू में पुल करेंगे। किस रेट से प्रेजेंट वैल्यू में पुल किया जाएगा? क्वेश्चन ने दिया हुआ है क्या प्रेजेंट वैल्यू? नहीं दिया हुआ, अच्छा दिया हुआ ये रहा सिक्स परसेंट, सिक्स परसेंट रेट दिया हुआ है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ऑब्वियसली बात है रिस्क है, तो यहाँ पर रडार का इस्तेमाल होना था। चलो जो रेट दिया हुआ हम उसी का इस्तेमाल करेंगे, फाइन है हमारे, तो जो रेट दिया हुआ हम उसी का इस्तेमाल करेंगे। अब दिया हुआ नहीं तो क्या कर सकते हैं, सिक्स परसेंट ही दिया हुआ हम उसी का इस्तेमाल करेंगे। अदरवाइज आप बोल सकते हो सर यहाँ पर तो रिस्क है, आप रडार का इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि सर्टिनिटी इक्विवेलेंट तो हम लगा नहीं रहे यहाँ पर, बट डेटा जो दिया हुआ रहेगा हम उसी का इस्तेमाल करेंगे, तो सिक्स परसेंट का हम इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ट्वेंटी सेवन लाख का सिक्स परसेंट से पूल करेंगे, one divided one point zero six equal कितना आएगा, पॉइंट नाइन फोर थ्री थ्री है, पॉइंट नाइन फोर थ्री लिख दिया, point eight eight nine point eight nine zero लिख दिया, point eight three nine six point eight four zero हो जाएगा। तो प्रेजेंट वैल्यू क्या आएगा, ट्वेंटी सेवन लाख का point nine four, twenty five point four six, twenty nine point three का point eight nine zero, twenty six point zero seven, twenty seven point nine का eight, twenty three point four three six.
यही हमारा, यही है बताओ हमारा एनपीवी का कैलकुलेशन, हेडिंग ये दे देना। तो आपका ये आया, तो therefore present value of all cash inflows कितना आया हमारा, 25.461 प्लस 26.077 प्लस 23.4, 74.974। इनिशियल इन्वेस्टमेंट कितना है, इनिशियल इन्वेस्टमेंट कितना है हमारा, 50 लाख है। एनपीवी कितना है, 24.9 हमारा एनपीवी। एनपीवी तो हमने निकाल लिया। तो क्वेश्चन ने पूछे एनपीवी बताओ, बता दिया। अब पॉसिबल डेविएशन भी पूछ रहे हैं, रिस्क भी पूछ रहे हैं। अब बोलो सर रिस्क तो आपने निकाल लिया था, यस निकाला, लेकिन ये तो ईयर वन का रिस्क है, ये आपका ईयर टू का रिस्क निकाला, ये हमने ईयर थ्री का रिस्क निकाला। प्रेजेंट वैल्यू में तो बताऊँ तो हम वो कैसे बताएँगे। देखो अब मैं इसके लिए बता रहा हूँ पॉइंट नंबर टू में, देखो ईयर वन, ईयर टू, ईयर थ्री। तो ईयर वन का रिस्क क्या है हमारा, ईयर वन का रिस्क, एक बात सुनो मेरी, ये जो स्टैंडर्ड डेविएशन है ना, ये वैल्यू नहीं, एक स्टैंडर्डाइज फॉर्म है, क्योंकि हमने पहले क्या किया था, स्क्वायर किया था और उसके बाद ही हमने रिस्क निकाला था, क्योंकि स्क्वायर किए बिना रिस्क निकलेगा नहीं, वो जीरो बन जाएगा। तो स्क्वायर करके हमने रिस्क निकाला। अब फिर बाद में वापस हम रूट करके स्टैंडर्डाइज फॉर्म में कन्वर्ट करें, वो अलग बात है, बट वैल्यू पता है हम हमेशा वेरिएंस को मानते हैं। और अगर आपको फर्दर एवेलुएट करना है, फर्दर कैलकुलेशन करना है, तो वेरिएंस का ही इस्तेमाल कर सकते हो। आपको ये ध्यान में रखना, आप, आप एसडी का इस्तेमाल नहीं कर सकते, क्योंकि वेरिएंस ही आखिर में वैल्यू है। एसडी बस एक स्टैंडर्डाइज फॉर्म है और वो आखिर में करते हैं। जैसे यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, यहाँ पर भी हम वेरिएंस निकालेंगे, लास्ट में एसडी निकलेगा आपका, वो आखिर में निकलेगा। तो आप ये ध्यान रखना एग्जाम के लिए, जब कभी भी आप एंड वैल्यू में अगर नहीं पहुँचे तो आप एसडी का इस्तेमाल नहीं कर सकते। एसडी को वैल्यू मत समझना, वेरिएंस को ही वैल्यू समझना। तो वेरिएंस हमारा हर साल का कितना दिया हुआ है, 85.4, फिर आपका 98.61 और फिर आपका दिया हुआ है 74.29। अब देखो ये हम इसे पुल करेंगे जीरो ईयर में, किस रेट से पुल करेंगे? 85.4 को मैं पुल करूंगा कौन से रेट से? ऑब्वियसली बात है 1.06 टू दी पावर वन से पुल करूंगा मैं, एक बार पुल करूंगा, लेकिन एक बार तो पुल करूंगा पर इसको वापस से स्क्वायर करना पड़ेगा हमें। पता है क्यों करना पड़ेगा? क्योंकि ये वेरिएंस है, वेरिएंस स्क्वायर हुआ था तो इसका जो पीवी है ना वो भी स्क्वायर होगा। तो यहाँ पर ये हमें इसे स्क्वायर करना पड़ेगा, अदरवाइज तो हम एक ही बार पुल करते हैं इसे, लेकिन इसे स्क्वायर करना पड़ेगा। जैसे इसका भी अब देखिए तब आपको अपने आप समझ में आएगा। ये देखो ये वाला अगर मैं बात करूँ, आप बोलोगे सर 98.61 ईयर टू में मुझे जीरो ईयर में लाना है तो मुझे 1.06 को स्क्वायर करना पड़ेगा, मैं एग्री करता हूँ, लेकिन, लेकिन मुझे फिर से इसको स्क्वायर करना पड़ेगा, फिर से इसको स्क्वायर करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि वेरिएंस आपका स्क्वायर फॉर्म में है तो उसका जो डिस्काउंटिंग वैल्यू होगा, पीवी होगा, वो भी स्क्वायर होना पड़ेगा। जैसे आप देखिए वन डिवाइडेड 1.06 आपका जो वैल्यू आएगा पहले वाले का आएगा 0.943, ठीक है। अब ये 0.943 आपका स्क्वायर करना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि आपका जो वेरिएंस है वो भी तो स्क्वायर में है, तो वेरिएंस स्क्वायर में होने की वजह से आपको इसे भी स्क्वायर करना पड़ेगा, और स्क्वायर करने के बाद जो आपका वैल्यू आएगा वो भी जीरो ईयर का वेरिएंस आएगा, एसडी नहीं आएगा। मतलब हम जीरो ईयर का अल्टीमेटली वेरिएंस निकाल रहे हैं, एसडी नहीं निकाल रहे। फिर जीरो ईयर का जो वेरिएंस आएगा उसको रूट करके फिर हम एसडी करेंगे यहाँ पर। तो इसको हमें क्या करना पड़ेगा, स्क्वायर करना पड़ेगा, है ना। और इसको भी हम क्या करेंगे, स्क्वायर करेंगे। देखो मुझे बताना इसका कितना आएगा, ये 74.29 divided 1.06 to the power three होगा ये तो, लेकिन इसको हमें स्क्वायर करना पड़ेगा। स्क्वायर कर रहे वो चीज़ ध्यान में रखना, क्यों स्क्वायर कर रहे हैं, क्योंकि वेरिएंस को खींच रहे हैं, और वेरिएंस को खींचेंगे तो स्क्वायर करके ही खींचना पड़ेगा। तो अब मुझे आप बताओ वैल्यू क्या आएगी, वैल्यू क्या आएगी मुझे ये बता दो आप। हम सबको स्क्वायर करके खींचेंगे तो वैल्यू क्या आएगी, और इसको खींचने पर हमारा वेरिएंस आएगा आपका जीरो ईयर का, प्रेजेंट वैल्यू वेरिएंस आएगा हमारा, कितना आएगा मुझे बताओ। 85.4 डिवाइडेड 1.06 एक बार ही करते हैं हम इसे, लेकिन हमें स्क्वायर करना पड़ रहा है, क्यों? क्योंकि हम वेरिएंस को खींच रहे हैं। ये आएगा 76 आ रहा है क्या, 98.61 divided 1.06 to the power four हो गया ना, चार बार इक्वल दबाऊंगा, 78.11 आ रहा है। फिर आपका 74.29 डिवाइडेड 1.06, एक दो तीन चार पाँच छः बार करना पड़ेगा, थ्री और टू सिक्स हुआ ना, 52.37। इससे जो हमारा आएगा वैल्यू, ये हमारा वैल्यू पता है किस में आएगा, वेरिएंस में आएगा, प्रेजेंट वैल्यू वेरिएंस।
कितना आएगा? Seventy six plus seventy eight point one one plus fifty two point three seven, two zero six point four eight, fifty two point three seven, two zero six point four eight है क्या? बताऊंगा कैलकुलेटर में कैसे करें। ये आया हमारा, तो देयरफॉर एस डी क्या आएगा? रूट फोर्टीन पॉइंट थ्री सेवन। तो हमने निकाले नंबर वन में हमने एनपीवी निकाला, एनपीवी हमने कितना निकाला? एनपीवी निकाला था ना twenty four point nine seven four lakh. SD कितना निकाला? फोर्टीन पॉइंट थ्री सेवन लाख ने एसडी भी निकाला। अब एक बच्चे का पूछना था सर हम इसे शॉर्टकट में कैसे करेंगे? सिंपल सी बात है, ये स्क्वायर हो गया eighty five point four divided one point zero six equal equal दो बार दबा दो, eighty five point four divided one point zero six equal equal दो बार दबा दिया, सेवेंटी सिक्स आ गया। फिर ninety eight point six one divided one point zero six कितने बार दबाना, टू और टू फोर हो गया ना, तो divide by one point zero six equal equal four बार दबा दो, चार बार दबाया सेवेंटी एट पॉइंट वन वन आ गया। फिर यहाँ पर थ्री और टू सिक्स हो गया, ये थ्री टू जा पावर है ना दोनों, तो दोनों का पावर मल्टीप्लाई हो गया, तो थ्री टू जा सिक्स हो रहा है आपका यहाँ पर, पावर इंटू पावर है तो दोनों का पावर मल्टीप्लाई हो गया, सिक्स हो गया ये, तो seventy four point two nine divided one point zero six छह बार इक्वल दबाना पड़ेगा। कितने बार? छह बार दबाएंगे, fifty two point three seven आया। अल्टीमेटली वेरिएंस का प्रेजेंट वैल्यू निकाला, उसको रूट करके एसडी निकाल दिया, फोर्टीन पॉइंट थ्री सेवन आपका एसडी है। देखो फोर्टीन पॉइंट थ्री सिक्स नाइन यानी पॉइंट फोर्टीन पॉइंट थ्री सेवन ही होगा हमारा, तो ये हमने एसडी भी निकाल दिया। तो हमने पार्ट वन पार्ट टू में पूरा कर दिया, यहाँ पर एनपीवी निकाल दिया, पॉसिबल डेविएशन भी निकाल दिया। अब बोला कि how would standard deviation of the present value help in capital budgeting decision. हम बोलेंगे ऑब्वियसली बात है स्टैंडर्ड डेविएशन हमें मदद करता है। मैं प्रैक्टिकली बता रहा हूँ, जो आईसी ने लिखा हुआ वो नहीं बता रहा मैं, पहले मेरी बात सुनो। एसडी आपको कैसे मदद करता है कैपिटल बजटिंग डिसीजन लेने में? देखिए कभी कभी ऐसे प्रोजेक्ट रहते हैं जिसका एनपीवी सेम है। मान लो दो अलग अलग प्रोजेक्ट दिखा, दोनों प्रोजेक्ट का एनपीवी मोर देन जीरो है, दोनों प्रोजेक्ट का एनपीवी मोर देन जीरो है, है ना, आपका दोनों प्रोजेक्ट का और एनपीवी सेम है। मान लो दोनों प्रोजेक्ट का एनपीवी है फिफ्टीन थाउजेंड फिफ्टीन थाउजेंड, तो क्या हम एनपीवी के बेसिस में प्रोजेक्ट को डिसाइड कर सकते हैं कि प्रोजेक्ट ए बढ़िया है कि प्रोजेक्ट बी बढ़िया? नहीं, हम एनपीवी के बेसिस में प्रोजेक्ट को डिसाइड ही नहीं कर पा रहे क्योंकि दोनों का एनपीवी सेम है। वहां पर स्टैंडर्ड डेविएशन रोल प्ले, वहां पर हम क्या करेंगे, हम ये देखेंगे स्टैंडर्ड डेविएशन किसका कम है, जिसका रिस्क कम है, जिसका स्टैंडर्ड डेविएशन कम है, उस प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट कर लीजिए। तो ऑब्वियसली बात है कैपिटल बजटिंग डिसीजन लेने में स्टैंडर्ड डेविएशन बहुत हद तक मदद करता है, खासकर उन जगह में जहां पर एनपीवी दोनों का सेम है।
तो हम स्टैंडर्ड डेविएशन की मदद से डिसीजन ले लेते हैं, और या फिर combination of NPV and standard deviation की मदद से भी हम डिसीजन ले पाते हैं। जैसे कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन हमने देखा, तो कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन का यूज करते हैं जहां पर हम, जहां पर हमें स्टैंडर्ड डेविएशन की नीड होती है, जहां पर स्टैंडर्ड डेविएशन और एनपीवी दोनों को मिला के हम अल्टीमेटली पता करते हैं रिस्क किसका कम है। तो यानी उसी बेसिस में आप ये समझे कि स्टैंडर्ड डेविएशन हमें मदद तो करता है, हमें मदद करता है ये पता करने में कि कौन सा आपका, अ, प्रोजेक्ट अच्छा है। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ भी कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन की मदद भी लेते हैं हम यहाँ पर, और जहाँ पर आपका एनपीवी कम होता है वहां पर हम देखते हैं कि जो प्रोजेक्ट कौन सा लेस रिस्की, जिसका रिस्क कम है, वो प्रोजेक्ट हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। और बाकी आप चाहो तो ये आईसीए का लिखना चाहो तो रट्टा मार लेना, तो बाकी मैंने समझा दिया, मेरे तरीके से लिखोगे तो भी चलेगा। हम डेविएशन निकालते कैसे थे, गैप जो हमारा मीन रहता था average x minus x bar, उसकी बात कर रहे हैं जो मैंने हाईलाइट किया आपको। तो ये पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा, बाकी अदरवाइज आप एक दो लाइन इसमें से निकाल के याद कर लीजिए, ज़्यादा नहीं, दो से तीन लाइन निकाल के जो मैंने एक्सप्लेन किया वो भी लिख के आओगे तो भी आपको नंबर मिलेंगे। थ्योरी में जो मैंने समझाया वो भी लिख के आइए, नंबर मिलेंगे। दैट्स इट, बस बात खत्म। तो बताइए ये क्वेश्चन आपको देखो, ये क्वेश्चन में आपको लेबर वर्क है थोड़ा सा, लेकिन ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो आप इसको जरूर से प्रैक्टिस कीजिए, जरूर से प्रैक्टिस कीजिएगा इस क्वेश्चन को, है ना, अच्छे से करिएगा प्रैक्टिस घर पे। और ये क्वेश्चन मैंने आपको एकदम अच्छे से करवा दिया। अब मैं आपको क्या करूंगा, होमवर्क दूंगा। आज की क्लास मैंने जैसे कहा कल का फंक्शन के लिए बहुत कुछ तैयारी करनी है, और इसलिए आज की क्लास हम शॉर्ट रखते हैं, डेढ़ घंटा में हमने ख़त्म कर दिया आज। आज की क्लास हम शॉर्ट रखते हैं, बाकी परसों से फिर हम पूरा फ्लो में आ जाएंगे। जो कम से कम टू एंड हाफ आवर्स हमें पढ़ना वो हम पढ़ाई करेंगे, परसों से पूरा फ्लो में आ जाएंगे और मैं भी फ्री हो जाऊंगा फिर परसों से। तो ये क्वेश्चन आपको होमवर्क दिया मैंने, आप क्वेश्चन नंबर टू होमवर्क ले लीजिए। क्वेश्चन नंबर थ्री भी आप होमवर्क ले सकते हो, ट्राई करना, बाकी हम क्लास में डिस्कस करेंगे। थोड़ा ये होमवर्क मत लो, ये होमवर्क नहीं लेना है, ये वाला होमवर्क लीजिए। ये ध्यान रखिए प्रोजेक्ट ऐसे ही है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर होमवर्क ले रहा हूँ, दे रहा हूँ मैं आप लोग को, फोर होमवर्क ले लीजिए और फाइव भी होमवर्क ले लीजिए। ये सब कर पाओगे आप, नहीं कर पाओगे तो बताना, मैं श्योर हूँ कर पाओगे आप। यस, इतना ही देता हूँ होमवर्क, ज़्यादा नहीं दूंगा। तो मैंने फोर, फाइव और क्वेश्चन नंबर टू, तीन क्वेश्चन मैंने आप लोग को होमवर्क दिया जो आपको खत्म करना। डन कर लोगे अच्छे से, बताओ। और मेल आप लोग को मिला होगा, मेल के जरिए व्हाट्सएप ग्रुप जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। बताइए कर लोगे आराम से? तो आज की क्लास को हम खत्म करते हैं।
नोट्स मैं आपको व्हाट्सएप ग्रुप पे शेयर कर रहा हूँ अभी मैं आपको। अनुज जी ऐसा तो नहीं होना चाहिए ऑफिस वाले नंबर में पिक करेंगे, आप रिंग होगा तो पिक करेंगे, आप कॉल पिक आएगा आपको जरूर से, ऐसा होता ही नहीं है। आप फिर से ट्राई कीजिए, नहीं होता तो मुझे आप व्हाट्सएप कीजिए या Telegram कीजिए, मैं आपको टीम से कनेक्ट करवा दूंगा, ठीक है। आपको, आप Telegram भी कर सकते हो, मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हो, मेल में मेरा नंबर भी मिला होगा आप लोग को, क्लास के बच्चों को, ठीक है। मैं आप लोग को इसका दोनों का पीडीएफ व्हाट्सएप ग्रुप पे शेयर कर रहा हूँ, क्वेश्चन बैंक का, कैपिटल बजटिंग का एक्सट्रैक्ट भी व्हाट्सएप ग्रुप पे शेयर कर रहा हूँ मैं आप लोग को, और साथ साथ आपका जो क्लास नोट्स है वो भी मैं व्हाट्सएप ग्रुप पे शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। चलो आज की क्लास को हम यहीं समाप्त करते हैं, बाय बाय। अभी मैं शेयर कर दूंगा।